Okay, so good evening all of you. Sorry आज क्लास थोड़ा लेट स्टार्ट हुआ है, ठीक है। हेडिंग लगाना बॉन्ड्स। टॉपिक बहुत सिंपल है और ये हम लोग ऑलरेडी पहले बहुत बार पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो वैसा कोई दिक्कत वाला बात नहीं है इसमें। एक्सपेक्टेड है कि आज हम लोग इसके सारे कॉन्सेप्चुअल लर्निंग करेंगे एंड आने वाले दो दिनों में हम लोग इसके सम्स बनाएंगे, ठीक है। तो देखो बॉन्ड्स में एक बेसिक स्ट्रक्चर देख लेना। जैसे मान लो टाइम जीरो है, वन है, टू है, डॉट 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 फाइव है, ठीक है। हमने क्या किया, हजार रुपए में आज एक बॉन्ड खरीद लिया। आठ परसेंट का कूपन रेट के हिसाब से बैंक मेरे को दे रहा है अस्सी अस्सी और यहां पर बैंक मेरे को दे रहा है हजार अस्सी, ठीक है। तो बेसिकली ये मेरा कूपन का स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। सो इसको बॉन्ड बोलते हैं। अब इसमें दो टाइप का चीज दे सकता है। जैसे मान लो यहां पर हजार नहीं देके आपको बोलेगा परचेज प्राइस आठ सौ का है, ठीक है। अगर आपको सारा कैश फ्लो दे देगा तो बैंक आपको बोलेगा यील्ड निकालिए, क्वेश्चन आपको बोलेगा यील्ड निकालिए, ठीक है। और या फिर दूसरा क्या हो सकता है, आपको बोल देगा कि इसमें यील्ड कितना है, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस percent. Now this yield is different than the coupon rate. Yield और कूपन रेट दोनों अलग अलग होता है, ठीक है। आपको अगर यील्ड दे देगा आपको बोलेगा प्राइस निकालने, ठीक है। दो ही टाइप का क्वेश्चन आ सकता है बॉन्ड्स में, एक आपको बोलेगा प्राइस निकालिए, दूसरा आपको बोलेगा यील्ड निकालिए। प्राइस बोलेगा तो टान लेंगे, यील्ड बोलेगा तो कैलकुलेटर में इंटरपोलेट कर देंगे, सिर्फ इतना ही है, ठीक है। कंपाइलर में आ जाओ, I mean sorry assignment book में आ जाओ, असाइनमेंट बुक में आ जाओ। दस बार बोल चुके थे कि असाइनमेंट बुक लाना है। सब लोग अटेंडेंस दे दिया है तो पीछे सब लोग अटेंडेंस दे दिया है, ठीक है। क्यों नहीं दिया? एब्सेंट है तुम आज, ठीक है। बॉन्ड्स इक्विटी एंड प्रॉपर्टी ये जो है, बॉन्ड्स इक्विटी एंड प्रॉपर्टी ये जो है, पीछे पर उसको दे दो, अटेंडेंस नहीं दिया है। बॉन्ड्स इक्विटी एंड प्रॉपर्टी ये जो है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन से चालू हो रहा है ना। चलो पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। ऐ बात मत करो, एकदम चुप। तुम्हारे पास असाइनमेंट बुक नहीं है? एक काम करो, लास्ट बेंच में कितना है असाइनमेंट बुक? क्यों कौ, कौन नहीं लाया है? किस बेंच में? सबके पास में है। यहां पर कितना है? तीनों है ना, एक इसको दे दो, एक श्रेया को दे दो।
हाँ दे दो, श्रेया को दे दो। बॉन्ड्स इक्विटी एंड प्रॉपर्टी ये जो चैप्टर है इसका क्वेश्चन नंबर 19 हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। A tax exempt investor, a tax exempt investor purchases 10,000 nominal of a newly issued 5-year fixed interest bond that is redeemable at par and pays coupons 8% per annum half yearly in arrear. So her half year में 4% मतलब 400 का कूपन मिलेगा। Calculate the price the investor should pay to obtain effective annual yield of 10%. अब यहां पर हम लोग को यील्ड दे दिया है 10%, क्या निकालने बोला है? प्राइस। तो हम लोग इक्वेशन बनाएंगे। देखो हजार का, अरे सॉरी, दस हजार का आठ परसेंट कितना होता है? 800। सो आठ सौ ए टू एक साल में दो बार, और कितना साल के लिए? फिर वहां से हजार we to the power 5। अब इसको हम लोग को पुल बैक करना है एट द रेट 10%। इसको सॉल्व करके आप लोग प्राइस निकालिए, आपका आंसर आ जाएगा। 10,000 होगा यहां पर, सॉरी, ठीक है। कुछ नहीं बोलेगा तो हम लोग क्या मानेंगे? The bond is redeemed at par. कुछ नहीं बोलेगा तो क्या मानेंगे? The bond is redeemed at par. 10,000 पे रिडेम्पशन हो रहा है 5 साल बाद। इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए, 1 2 3 4 और 5, 1 2 3 4 और 5। तो यहां पर आपका आएगा 800, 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 यहां पर आएगा 10,800, ठीक है। इन सबको पुल बैक कर लेंगे 10% में, जो कि हमारा यील्ड हम लोग को दिया है। यील्ड मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट, यील्ड मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। यील्ड मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट। 10% का टेबल बुक में जाइए, 10% का टेबल बुक में जाके इसको सॉल्व करिए और बताइए कितना आ रहा है। Nine three one five point nine three one five point eight, nine three one five point eight, nine three one five point eight. सब लोग सॉल्व कर लीजिए इसको, सब लोग इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 में आइए। एक बॉन्ड्स वाला इंस्टीट्यूट मैट दो ना, हार्ड कॉपी। क्वेश्चन नंबर 20 में आइए। सर आज के आप हम लोगों को समझाएंगे नहीं? नहीं, नहीं समझाएंगे आज कुछ भी, क्योंकि समझने लायक ही नहीं है कुछ इसमें, ठीक है।
यहाँ पर प्राइस 9315 आया तो मतलब आठ परसेंट।
9315, हाँ, 8% अगर होता तो 1000 आता ना, ठीक है। A tax exempt investor pays 10,500, price हम लोग को दे दिया है, कितना दिया है? 10,500 for 10,000 nominal of a newly issued 5 year fixed interest bond that is redeemable at par and pays coupons of 8% per annum half yearly in arrear. GRY निकालने बोल रहा है, सेम इक्वेशन बनाएंगे, 800 A two five plus 10,000 V to the power 5, ठीक है।
अब यहां से हम लोग को at the rate I percent है ना, यही हम लोग को सॉल्व करना है। दो जीरो काट दो, एक सौ पांच is equal to eight A two five plus hundred V to the power five. Now this is equal to eight one minus one plus x to the power minus five by, बताइए क्या होगा नीचे में, one plus x to the power half minus one whole into excellent. ठीक है, ये हो गया। बॉन्ड्स है,
हाँ।
ठीक, सारा कॉल देख लेना, ठीक है, एकदम अच्छे से। Plus hundred by one plus x to the power five plus hundred by one plus x to the power five. अब इसको कैलकुलेटर में फीड इन करिए, यहां पर एक और ब्रैकेट होगा, फीड इन करके एक सौ पांच खोजिए, फीड इन करके एक सौ पांच खोजिए,
Six point nine two percent.
Six point nine two percent. अब इसको हम लोग ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, छह परसेंट पे कितना आ रहा है, सात परसेंट पे कितना आ रहा है, हम लोग को एक्स चाहिए जहां पर आएगा एक सौ पांच। सॉल्व करिए कैलकुलेटर में फीड करके इसको, सब लोग सॉल्व करेंगे इसको।
ज्ञान से छोड़ दिया।
तो जीरो पॉइंट वन
इस तो अपने नहीं कर पाएंगे, इनकम टैक्स वाला नॉलेज नहीं।
नहीं ये नहीं है। कितना परसेंट इंटरेस्ट है? देख सी वी वन लिखा हुआ है।
सिक्स और सेवन के बीच में ना, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट।
हाँ तो उसके नीचे देख।
इतना छोटा
एट।
फिर बाद में राउंड ऑफ तो करना ही, इतना एग्जैक्ट बना के क्या कर लिया था।
6.92% क्या?
ठीक है, वो राउंड ऑफ था।
आंसर कितना है?
ये है, यही है, यही है।
यही है ना? देख लिया पीछे से।
सर मुंडी हिलाया है, वही है, राइट ही है।
हाँ,
दोनों कीजिए।
फिर से कैलकुलेट 104.99।
ये साठ है ना?
हाँ, वन, ये
हाँ कीजिए, एक ही परसेंट
हाँ, यही आंसर है।
एक और बीस के बीच में से करता है। आपको जीरो, जीरो पॉइंट टू लिखना जरूरत नहीं है किसी भी कैलकुलेटर में, पॉइंट जीरो वन रख दीजिए, जीरो पॉइंट जीरो वन। तो आप क्या किए है? ब्रैकेट बंद नहीं किए, बहुत ही खतरनाक किए आप। मैंने आंसर देख लिया, सीधा शुक्रिया कर दे रहा है।
अब एक बात बताओ, दस हजार बॉन्ड लेने के लिए, सॉरी, दस हजार का बॉन्ड लेने के लिए आठ परसेंट रेट चाहिए।
हाँ।
अगर मेरे को दस परसेंट रेट चाहिए तो बॉन्ड का तो रेट ज़्यादा आना चाहिए ना।
ना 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 ना, देखो उतना पैसा भी दस दस परसेंट चाहिए ना, तो टोटल चाहिए कि पाँच साल में दस परसेंट बचा दो।
सर, सर, कैलकुलेटर में एफ एक्स 104.99 आना चाहिए।
एक नेक्स्ट लिखना, फ्लैट यील्ड और रनिंग यील्ड।
इसको हम लोग बोलते हैं डी बाई पी। डी मतलब हो गया तुम्हारा annual coupon rate divided by price. तो अपना जो पहला वाला जो क्वेश्चन था उसके हिसाब से जाएंगे तो क्या आ जाएगा, 800 बाय,
Nine three one five point eight six.
ठीक है। अब एक चीज समझना, इनकम टैक्स क्या होता है पहले ये समझो। कॉपी हो गया,
At year end.
ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 21। उसके लिए नोट में पहले लिख लो। अब जैसे ये जो हम लोग बॉन्ड खरीदे हैं, माने पैसा दिए हैं, तो हम लोग को क्या होगा, इंटरेस्ट मिलेगा। इस इंटरेस्ट को हम लोग इनकम मानते हैं और इस इनकम पे टैक्स लगता है, उसको बोलते हैं इनकम टैक्स। इनकम टैक्स हमारा सिर्फ कूपन पे चार्ज होता है, ठीक है। दो टाइप का टैक्स होता है, एक होता है इनकम टैक्स और एक होता है कैपिटल गेन टैक्स। तो इनकम टैक्स क्या होता है, जो इनकम पे चार्ज होता है, जैसे जो इंटरेस्ट इनकम पे जो चार्ज होगा, ठीक है। कैपिटल गेन टैक्स क्या होता है, जो सेल माइनस परचेज पे चार्ज होता है, ठीक है। धीरे धीरे करके समझेंगे। अब क्वेश्चन नंबर 21 एक बार रीड करना। An investor liable to income tax at 25%, 10,000 nominal for newly issued 5-year fixed interest bond redeemable at par, coupons 8%. Price कितना पे करेगा to obtain a net yield of 10%. अब ध्यान से सुनना, 800 का मेरे को ग्रॉस इनकम मिलेगा, इसका 25% टैक्स में चला जाएगा, मतलब मेरा हाथ में कितना बचेगा, 75%। A two five plus 10,000 V to the power 5, price is equal to, इस पूरा चीज को हम लोग कितना पे पुल बैक करेंगे, जहां 800 था वहां पर क्या हो जाएगा, गवर्नमेंट क्या बोल रहा है, 800 में 200 मेरा दीजिए, 25% के हिसाब से 200 मेरा दीजिए, तो नेट में क्या बचेगा, 600 A two five plus 10,000 V to the power 5। Solve कर लीजिए इसको और बताइए आंसर कितना आ रहा है। पहले वाले से ऑब्वियसली कम आएगा क्योंकि पहले वाले में टैक्स नहीं था, इसमें टैक्स है।
8539 पॉइंट जो भी आ रहा है, ठीक है, हाँ ओके। अब मेरा बात ध्यान से सुनो, इधर सुनो। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 23। इधर देखो मेरी तरफ। बात अब ये है, बात अब ये है, an investor purchases 100 nominal of a 10 year bond, coupon rate 6%, coupons are payable half yearly in arrear, bond redeemable at par. देखो समझो, लास्ट बेंच से चालू करते एकदम कोना में। वो जो लड़की आई थी उसका जो एडमिशन डेट है और इसका जो एडमिशन डेट है दोनों सेम नहीं है, बात समझना। फिर इसका जो एडमिशन डेट है इसका एडमिशन डेट सेम नहीं है। तो एक चीज समझो, हर दिन मेरे पास भगवान का दया से हर दिन नहीं, महीना में 2-3 करके एडमिशन हो रहा है, ठीक है। तो अब पॉइंट ये है कि जब बच्चा आएगा उस समय गवर्नमेंट बोलेगा हमको टैक्स दो, ऐसा नहीं होता है। टैक्स का एक डिफाइंड पीरियड है, आप पूरा साल कमाइए, अपना बैलेंस शीट बनाइए, फिर आपका जो इनकम आ रहा है नेट प्रॉफिट जिसको बोलते हैं, उस पर गवर्नमेंट आपसे टैक्स मांगेगा। और टैक्स का स्लैब बनाया हुआ है, इंडिया में प्रोग्रेसिव टैक्स सिस्टम है, मतलब पहला 5 लाख तक नील, फिर 10%, फिर भी ऐसे करके स्लैब है। अब जैसे यहां पर क्या बोलता है, बोलता है जब आपका इनकम आएगा ना उस समय टैक्स नहीं लगेगा। लाइन रीड करिएगा, tax payments are due 4 months after each coupon is received. इसका मतलब यह है tax payments are due 4 months after each coupon is received, ठीक है ना। इसको ट्राई करते हैं हम लोग, ठीक है। नॉर्मल पहले बनाएंगे, ठीक है। 100 है तो 6 कितना साल का, कितना साल का पहले ये बताओ,
दस साल।
10 साल का है तो क्या इक्वेशन बनाएंगे पहले ये बताओ। 6 8 and 2 plus redeemable at par है 100 we to the power, अब माइनस होगा टैक्स पेमेंट, कितना परसेंट टैक्स है, 15% टैक्स है ना।
पंद्रह परसेंट।
हम लोग को नेट रिडेम्पशन यील्ड 9% का दे दिया है और प्राइस निकालने बोल रहा है। मेरे तरफ देखना, पहला कूपन कितने का मिलेगा?
छः
दोबारा पूछते हैं,
तीन रुपया
पहला कूपन कब मिलेगा?
तीन रुपये।
6 महीना खत्म होने के बाद में। बोलता है टैक्स पेमेंट होगा इसके 4 महीना बाद, तो V to the power six by twelve, V to the power four by twelve. चीज समझो ना, पहला मेरे को इनकम मिल रहा है 6 महीना बाद, दूसरा मेरे को इनकम मिलेगा 1 साल बाद। तो पहला टैक्स पेमेंट कब करेंगे? जब पहला इनकम मिलेगा उसके, एक्सीलेंट, 4 महीना बाद, 4 महीना बाद। एक second, yes you, she is new admission.
Focus.
तुम बताओ कि टैक्स पेमेंट पहला कितने का होगा?
पहला फोर मंथ्स में एक पेमेंट होगा।
हमको क्वेश्चन पहले सुनो। टैक्स पेमेंट कोई बेचारी नहीं है, समझ में आया ना?
सर
तुम लोगों को पता भी नहीं कि वो कौन है, ठीक है ना? अब बताओ, पहला पेमेंट हो रहा है 3 रुपए का, टैक्स रेट कितना है? अब बताओ कि पहला टैक्स का पेमेंट कब होगा और कितने का होगा?
फोर्थ मंथ में होगा।
पहला टैक्स का पेमेंट कितने का होगा, कितने का होगा? 3 इंटू फिफ्टीन परसेंट, यस, ठीक है। हाँ तुम सो जाना एक बार, हटो तो तुम थोड़ा आर्ची, यस, हाँ तुम सो जाओ बाबू, सो जाओ। क्या कर रहे तुम? कब खोलेगा रे तुम्हारा खून? कब चलेगी तुम्हारे हाथ से बंदूक? हाँ कब लोगे बदला? व्हाट, खून नहीं खोलता है तुम्हारा? ओके देखो भैया, सिंपल सा हिसाब ये है कि जितना भी मेरे को इनकम आएगा सालाना, उसका 15% टैक्स जाएगा और एक V to the power four by twelve यहां पर आएगा। क्यों बोलो तो? चीज समझो ना, जितना भी सारा टैक्स का पेमेंट्स है वो 4 महीना एक्स्ट्रा टनेगा।
ठीक है, A to twelve, A to ten. तुम लोग मेरा बात सुनो पहले। अगर मान लो ऐसे बोलता कि जब इनकम आ रहा है उसी समय टैक्स का पेमेंट हो रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं, six into point one five eight and two. लेकिन अभी क्या बोल रहा है, tax payment are after four month, तो जितना भी सारा टैक्स पेमेंट है वो चार महीने एक्स्ट्रा टनेगा, तो सब में एक कॉमन फैक्टर आएगा, वो फैक्टर क्या है, V to the power four by, ठीक है ना। चलो सॉल्व करो इसको। Yes,
इसमें v to the power six नहीं
V to the power six multiply कर दे, V to the power six किस लॉजिक से बताइए, डरिए मत मेरे से, बताइए।
आप डरा के रखते हैं।
एक सेकेंड हटो बाबू, डर होना चाहिए, ठीक है ना,
नहीं सर।
डर जरूरी है।
हाँ है।
हम्म,
छह महीने मतलब छह महीने में पेमेंट हुआ ना, तो
छह महीने में पेमेंट होगा तो V to the power six कर देंगे। किसमें काम कर रहे हैं, मंथ्स में ना ईयर्स में, पहले आप ये बताइए।
V to power six by twelve.
V to the power six by twelve करेंगे, वो ही कर रहे हैं। We to the, ये जो है ना, कोई ऐसा कोई यहां पर है, ये जो पूरा है, जो इसको खोल के दिखा पाए इसका अंजर पंजर, इसका ऐसा कोई है इस क्लासरूम में जो बता सके इसको पूरा खोल के इसका अंजर पंजर अलग करके दिखा सके मेरे को?
हाँ सर, है सर।
हाँ तुम बोल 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 बोल
सर वो वी वाला फॉर्मूला
बोल ना, अरे डर क्यों है, बोल।
सर फॉर्मूला में खोल देगा।
ऑनलाइन वाले बच्चे कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करेंगे,
ये लोग क्या सही है?
अपने आप को अलग ना समझे, रिप्लाई करके दिखाइए ऐसा कोई है।
हर छह महीना पेमेंट होगा तो
इतना ज्ञान नहीं चाहिए, आंसर दो, इन इन वर्ड्स का मतलब बताओ बस, समझ में आया ना।
One minus
one minus side
Three V zero point five zero point five plus three V plus three V one point five ऐसे करके चलता है।
three V, हाँ एक्सीलेंट, यही चाहिए था। इसका अंजर पंजर खोलने का मतलब यह है हर छह महीना में तीन रुपए का पेमेंट हो रहा है, उसको टानेंगे। अरे यही तो किए थे, याद करो, याद करिए वो दिन, क्या तुम्हें याद है जब तुमने कस्में खाई थी, वादे, क्या गाना है वो, तुम लोगों का गाना हिंदी पिक्चर नहीं दिखता क्या तुम लोग, क्या तुम लोग इंग्लिश और सब, ठीक है। ये इसका अंजर पंजर है। सर एक बार टैक्स पेमेंट का अंजर पंजर दिखा देते तो मजा ही आ जाता, ठीक है।
यहां पर लिखो टैक्स पेमेंट अंजर पंजर, लिखो भैया। तो टैक्स पेमेंट का अंजर पंजर क्या होगा, कोई बता सकता है? Three into zero point one five into V to the power ten by twelve plus three into zero point one five into V to the power one plus four by twelve dot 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 plus three into zero point one five into V to the power ten plus, बोल। हाँ तुम पापा से कब मिला रहे हो? हटो ना तुम लोग, नीचे झुको ना, जब एक एक करके सबको पकड़ेंगे। हाँ बोल। नेक्स्ट वीक,
अच्छा सर, अरियर्स में पेमेंट हो रहा है तो इसके अंदर लास्ट में आप, अ, वो लास्ट वाला भरना भूल गए, इलेवन प्लस फोर। अच्छा सॉरी सॉरी, कुछ नहीं, कुछ नहीं।
दस साल का दस साल का वाला खिंचा गया।
ठीक है, सॉल्व करिए इसको। नौ परसेंट का टेबल रूम में जाके सॉल्व करिए और बताइए कितना आ रहा है।
Seventy five point eight five eight nine.
Seventy five point, ठीक है।
Eight five.
अब सुनना, सुनो, तुम लोग को तुम लोग, अच्छा तुम लोग अंदाजा लगाओ कि मेरा म्यूचुअल फंड कितना रुपए का है। हम दस साल से काम कर रहे हैं, जस्ट गेस करो।
सौ करोड़।
ऑनलाइन वाले बच्चे भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हम देखना चाहते हैं कि तुम लोग को मेरे बारे में क्या होप्स है।
सौ करोड़।
म्यूचुअल फंड के बारे में।
इशिता रानी गोयनका, अच्छा एक सेकेंड, मैं बोला खाली तुम लोग को क्या लगता है मेरे पास कितना रुपए का म्यूचुअल फंड है, ठीक है।
तीन करोड़ सत्ताईस लाख।
एक जन कनिष्क अग्रवाल लिख रहे दस लाख, तीस लाख, एक करोड़ तक पहुंचा है ऑनलाइन में, चार करोड़, साढ़े सात करोड़।
सौ करोड़।
तीन करोड़ तीन करोड़ सत्ताईस लाख।
हाँ तुम लोग बोलो रफली तुम लोगों को क्या लगता है?
सौ करोड़।
दस लाख, करोड़, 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 दस
पाँच हजार करोड़।
नहीं, कोई भी इसका सही जवाब नहीं दे पाया अभी तक। सेवेंटी लैक्स नहीं, यहां से कोई ट्राई करना चाहेगा?
Seventy five
ninety seven lakh.
नाइन्टी सेवन नहीं, इतना नहीं है, इतना नहीं है। मेरा म्यूचुअल फंड पंद्रह लाख रुपए का है।
मूड खराब कर
अच्छा सुनो तो,
मस्ती मजाक कर दिया।
ठीक है, मेरा पर्स ला के हम स्टेटमेंट दिखा देंगे, ठीक है।
दस साल सर आप दस साल से कमा रहे बारह परसेंट का भी सब लेंगे तो नहीं आएगा।
सुनो, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी बोल के भी कुछ होता है, इतना का ये सच बोले तो झूठ नहीं बोलते, ठीक है। अब सुनो, 15 लाख का मेरा ये जो म्यूचुअल फंड है, इसका बाय कॉस्ट है रफली, अ, साढ़े तेरह लाख, ठीक है। सो साढ़े तेरह लाख मेरा क्या हो गया, परचेज प्राइस। एक जन मन में सोच रहा होगा इतना कमाता है, पैसा जाता कहाँ है। अय्याशी बेटा अय्याशी, ये जैकेट देखो, कंपनी देखो, सेल प्राइस मेरा आज का मार्केट वैल्यू ये है, मान लो हम पूरा म्यूचुअल फंड बेच देंगे। एक कैपिटल गेन का मतलब क्या होता है, the tax, ए चुप रहना, कैपिटल गेन का मतलब क्या होता है, the tax which is charged on the sale of capital asset, ठीक है। ये मेरा कैपिटल एसेट है, तो बेसिकली साढ़े तेरह लाख मेरा परचेज प्राइस है, पंद्रह लाख मेरा सेल प्राइस है, तो यहां पर मेरे को गेन कितने का हो गया, डेढ़ लाख, ठीक है। गवर्नमेंट बोलता है कि आपको इसमें बीस परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा, समझा। अब जैसे घर सोचो, अब जैसे ये तो चलो हम रिसेंट में चालू किए थे साल भर पहले, ठीक है। कैपिटल गेन का मतलब क्या होता है, sale price minus purchase price into the tax rate. अब जैसे मान लो उल्टा होता, हम पंद्रह लाख का मतलब इन्वेस्टमेंट करते, मार्केट गिर भी सकता है। हम गवर्नमेंट को क्वेश्चन किए, हम बोले भैया देखो जब प्रॉफिट हो रहा है तो तुम टैक्स ले रहे हो, तो क्या जब लॉस होगा तो क्या मैं टैक्स ले सकता हूं? जस्ट पूछे, गवर्नमेंट बोला नहीं, गवर्नमेंट बोला नहीं। गवर्नमेंट क्या बोलता है, अगर प्रॉफिट हो रहा है तो तुम चुपचाप से टैक्स भरो, अगर नुकसान हो रहा है तो टैक्स ना मैं लूंगा ना मैं दूंगा। नुकसान का केस में कोई आपको टैक्स पेमेंट नहीं करना है, टैक्स मिलेगा ऐसा नहीं होता है, ठीक है। Set off and carry forward वो सब होता है, बट वो सब हम लोग को तो जानना नहीं है, ठीक है। अब जैसे घर समझो, घर समझो, घर हम लिए थे चालीस साल पहले, फॉर एग्जाम्पल घर लिए थे मान लो दो लाख में। जैसे मान लो आज के दिन पे what do mean by infrastructure, infrastructure का मतलब क्या होता है? तुम लोग अभी पढ़ाई करो, मैं अपने जीवन का आपको एक वो बताता हूं डिफेक्ट जो मेरे को लगता है, मेरे को उतना नॉलेज नहीं है। सर आप पढ़ा रहे हैं बोले नॉलेज नहीं है। हाँ, पेपर पढ़ना चाहिए, न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए, रियल लाइफ नॉलेज होना लाइफ में बहुत जरूरी है। हम लोग क्या सोचते हैं, हम लोग खाली पढ़ ले चीज को, समझ ले, बट it's a myth. जब रियल लाइफ प्रॉब्लम आएगा तो आप लोग उसको सॉल्व ही नहीं कर पाएंगे। एग्जाम, हम लोग को सबसे ज्यादा टेंशन क्या चीज रहता है, exam. Exam is not the exam, इंतहा जिंदगी लेती है।
ठीक है, खाली तुम लोगों का बकवास है। अब मान लो 2 लाख का प्रॉपर्टी हम बेचे 80 लाख में, ऑनलाइन में कोई लिख रहा है पढ़ाओ चुपचाप और घर जाओ, ठीक है। सो 2 लाख का 80 लाख हो गया, तो इसमें मेरा कैपिटल गेन कितना हो गया? सेवन, देखो 78 लाख जो बोल रहा है मतलब उसको रूम के अंदर एंट्री मिला है, समझ रहा हूं अंदर से धीरे धीरे। अब गवर्नमेंट जब बोला 78 लाख का लाओ 20%, हम ठहरे चार्टर्ड अकाउंटेंट, हम बोले भैया एक काम करो, पूरा ही दे दूंगा, पूरा ही दे दूंगा, एक काम करो ये जो घर है ना, जैसे मान लो हम लिए थे 1980 में, आज चल रहा है 2020 फॉर एग्जाम्पल, हम बोले पूरा ही दे दूंगा 78 लाख, 20% क्या मांगते हो, एक काम करो आज ये घर मेरे को 2 लाख में ला के दिखा दो। गवर्नमेंट का मुंह बंद, बोला बात तो सही बोल रहे हैं। तो इसीलिए the concept of indexation is applied. Indexation क्या बोलता है, सिर्फ कैपिटल गेन कैलकुलेट करने के लिए परचेज प्राइस को हम लोग इंडेक्स करेंगे, आज का भाव में लेके आएंगे। इसको अगर रियल टर्म्स में कभी घर में प्रॉपर्टी खरीदने बेचने का बात हो ना, तो ऐसे बात क्या करो, एसडीवी, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू, हर एरिया का अलग होता है। इतना सारा पहले जो कच्चा पक्का होता था अब सब बंद हो गया है। एसडीवी के नीचे ट्रांजैक्शन नहीं हो सकता है और कच्चा में ट्रांजैक्शन हो ही नहीं सकता है। पहले क्या होता था, 2 करोड़ का प्रॉपर्टी को 20 लाख का दिखा करके बाकी सब कच्चा में दे देते थे, अब अब नहीं पॉसिबल है। सो what is कच्चा मींस कैश, ब्लैक मनी। अब जैसे इंडेक्सेशन का मतलब क्या है, गवर्नमेंट कुछ लगाएगा, बेसिकली एक आ, इंडेक्स आता है, ठीक है ना, तो वो लगा करके मान लो इंडेक्स करेगा इसमें, तो यहां पर आज का भाव आ जाएगा मान लो 50 लाख। अब गवर्नमेंट क्या बोलता है, 80 लाख माइनस 50 लाख कितना हो गया, 30 लाख पे आप टैक्स दीजिए, समझा। लेकिन मेरा परचेज प्राइस कितना है, 2 लाख। सर इंडेक्स किस लिए कर रहे हैं, खाली कैपिटल गेन टैक्स कैलकुलेट करने के लिए इंडेक्सेशन का कॉन्सेप्ट है। बट एक्चुअल में परचेज प्राइस कितना है, 2 लाख, ठीक है ना। आपको इंडेक्स दे देगा कि जब खरीदे थे उस समय का इंडेक्स है 100, आज का इंडेक्स है 280, तो आप क्या करेंगे, 280 बाय 100 इंटू 2 लाख, ठीक है, इस तरीके से आपको कोई भी टाइप का इंडेक्स वो लोग दे सकता है। बट ये जो इंडेक्स है ये सिर्फ किस लिए यूज हो रहा है? खाली कैपिटल गेन टैक्स कैलकुलेट करने के लिए हो रहा है। तो कैपिटल गेन का मतलब क्या होता है? Sale price minus purchase price. ठीक है, आप गोल्ड बेचिए, आप कुछ भी बेचिए, गाड़ी बेचिए, कुछ भी बेचिए। अब ये जो लॉ है ये कंट्री टू कंट्री डिपेंड करता है। ठीक है, अब जैसे इंडिया में क्या है, गोल्ड कैपिटल एसेट है। ठीक है, सो क्वेश्चन नंबर 24, इसमें नोट लिखिएगा, capital gain test, capital gain test. इधर देखो मेरी तरफ, IP should be greater than 1 minus T1 into D by R. एक सेकेंड, अभी हम लोग जितना भी सम किया उसमें हाफ ईयरली पेमेंट हो रहा था, तो हम लोग निकालेंगे I2। T1 तुम्हारा हो गया है इनकम टैक्स का रेट, D तुम्हारा हो गया है कूपन रेट, और R तुम्हारा हो गया है redemption. If IP is greater than 1 minus T1 D by R, then there is a capital gain. बात समझो ये कब यूज होगा, पहले समझो। ए पेन नीचे रखो, पहले सुनो। इश्क और बॉन्ड इतना इजी नहीं है, ठीक है। अभी तुम लोग को देख के लगेगा कि बहुत अच्छा है, बहुत मीठा जाएगा, वाह क्या मजा आ रहा है। नहीं, उनसे पूछो जो 3 साल, 4 साल, 5 साल जिनको हो गया, वो तुमको बताएंगे रियलिटी। तो इसीलिए अभी हम पढ़ा रहा हूं, लोग क्या भैया क्या फ्लो में पढ़ा रहे थे आप, गजब बॉन्ड सब समझ में आ गया, रिवीजन नोट खोलो तब समझ आएगा कैसा क्वेश्चन आता है, ठीक है ना। 4 रकम का तो रेट दे देगा, net redemption yield, gross redemption yield, running yield, par yield, coupon rate. तुमको यही नहीं समझ में आएगा कौन सा रेट कहां लगाना है, ठीक है ना। तो ये कब अप्लाई होगा ये समझना। अगर मान लो मेरे को बोल दिया परचेज प्राइस 100 है, सेल प्राइस 200 है, तो क्लियर समझ में आ रहा है कि कैपिटल गेन है। बट अनक्लियर कब होगा? जब हम लोग को परचेज प्राइस नहीं पता रहेगा, क्योंकि दो ही टाइप का क्वेश्चन आएगा। एक टाइप का क्वेश्चन में हम लोग को बोलेगा परचेज प्राइस निकालने, तो खाली सेल प्राइस दिया रहेगा, परचेज प्राइस नहीं दिया रहेगा। उस केस में हम लोग कैपिटल गेन टेस्ट लगाएंगे। जब हमारे पास में परचेज प्राइस नहीं रहेगा तब हम लोग ये करेंगे IP should be greater than 1 minus T one D by R, then there is a capital gain. Equal होने से नो गेन नो लॉस, और अगर लेस है इसका मतलब कैपिटल लॉस। बात समझना, अगर गेन है तब तो प्रोविजन बनाएंगे ना कैपिटल गेन टैक्स का। टैक्स कब लगेगा? सेल पे लगेगा।
कैपिटल गेन टैक्स कब लगेगा? सेल ऑफ कैपिटल एसेट पे लगेगा। और जो गेन होगा ना उसका एक सर्टेन परसेंटेज देंगे गवर्नमेंट को, पूरा नहीं देंगे, 15%, 10%, 25%, 30%, एक सर्टेन परसेंटेज गवर्नमेंट को देंगे, ठीक है। कॉपी कर लीजिए इसको। Question number 24, liable to income tax 25%, same question है पूरा। Determine whether there is a capital gain if the investor requires a net yield of 10%. So सबसे पहले हम लोग I2 निकालेंगे एट द रेट 10%। 10% का टेबल बुक में जाके I2 देख लीजिए। उसके बाद में हम लोग निकालेंगे 1 माइनस 0.25 इंटू आठ सौ बाय दस हजार। रिडेम्पशन एट पार बोला है ना, सॉल्व कर लीजिए इसको और बताइए कितना आ रहा है। ये तो मेरा आ जाएगा 0.06 और यहां पर कितना आ रहा है बताइए,
Zero point zero nine six
0.08 into, हाँ ये तो यही आएगा, हाँ 0.09, तो ग्रेटर आ रहा है, ग्रेटर आ रहा है मतलब क्या है, there is a capital gain, ठीक है ना।
seven capital gain
बोलो हाँ कि ना, अरे बोलो, चिल बेब, फाड़ देंगे अब की बार, बाप रे बाप बहुत सारा है। क्वेश्चन नंबर 25, अब मैट में ना बहुत सारा डी पी पी ये सब लिखा हुआ है, ठीक है, वो सब ना पढ़ना ना पढ़ाना, बहुत सारे लोग का आदत होता है मैट लेके आ जाता है, भैया ये क्या लिखा हुआ है नहीं पता, भैया पैसा दे तो फाइनल है, जो पढ़ा दिए फाइनल है। सब नोटेशन लोन शेड्यूल का मैट खोलो, उसमें X one, X two, L zero, L one पता नहीं क्या क्या दिया हुआ है,
टेबल बना
ठीक है। Question number 25, an investor liable to income tax इतना, कैपिटल गेन टैक्स इतना, purchase 10,000 nominal for newly issued 5 year fixed interest bond that is redeemable at par and pays coupons 8% per annum half yearly in arrear. Calculate the price the investor should pay to obtain net yield 10%. ऐ सुनो एक सेकेंड, ऊपर वाला क्वेश्चन में और नीचे वाला क्वेश्चन में बताओ तो क्या डिफरेंस है, स्पॉट द डिफरेंस।
दो टैक्स
कैपिटल
यहां पर सिर्फ एक capital gain tax extra add कर दिया है और ऊपर वाला क्वेश्चन में पूछा था बताइए कि गेन है कि नहीं, और नीचे में क्या बोल रहा है, प्राइस निकालने, ठीक है ना। तो कैपिटल गेन तो है। सबसे बड़ा विचित्र बात देखो, कैपिटल, कैपिटल गेन टैक्स है कि नहीं उसके लिए कौन सा रेट यूज कर रहे हैं, इनकम टैक्स का रेट। टी वन क्या है? इनकम टैक्स का रेट है, ठीक है। यहां पर इस समय कैपिटल गेन है, इसी का तो क्रेडेंशियल्स यूज करके जस्ट अभी हम लोग निकाले थे ना। इक्वेशन देख लो, P is equal to कितने का है, आठ सौ into zero point seven five, A two कितने साल का है, पांच साल का है, ten thousand V to the redemption at par है ना, माइनस, इधर देखो मेरी तरफ, टेन थाउजेंड मेरा परचेज प्राइस है, पी मेरा सेल प्राइस है, कब होगा, पांच साल बाद, कितना लगेगा कैपिटल गेन टैक्स, 0.2। सॉल्व कर लीजिए, उसका आंसर आ जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट दे दिया है ना, दस परसेंट का टेबल बुक में जाके उसको सॉल्व कर लीजिए। ये ठीक है, ये पहला वाला पार्ट तो ठीक होगा, ये नॉर्मल है, ये तो इनकम टैक्स वाला पार्ट है। ये क्या है, sale price minus purchase price, माने कैपिटल गेन का बीस परसेंट कब लगेगा, सेल पे, और ये जाएगा आउटफ्लो है बोल के माइनस। देख लो इसको, दस परसेंट के टेबल बुक में जाके इसको सॉल्व करिए।
सर लेकिन नेट यील्ड दस परसेंट और पाँच परसेंट दोनों दिया।
वो दो क्वेश्चन है, पहले आप लोग खाली दस परसेंट पे ही करिए। नेट का मतलब पता है क्या होता है, आफ्टर टैक्स। ग्रॉस का मतलब होता है बिफोर टैक्स।
एक बार थर्ड पार्ट वापस एक्सप्लेन करिए।
देखो थर्ड पार्ट में क्या है, सबसे पहला बात माइनस क्यों हो रहा है, क्योंकि ये मेरा जेब से जाएगा, मेरा ये सेल प्राइस है, मेरा ये परचेज प्राइस है, तो सेल माइनस परचेज पे लगेगा बीस परसेंट, कब लगेगा, सेल पे लगेगा। कैपिटल गेन का सर्टेन परसेंटेज सेल पे लगेगा।
पच्चीस
हम्म,
सर हमने V to the power five किया, मतलब फाइव इयर्स डिस्काउंट, तो जिधर परचेज किया था वो वैल्यू आ गई।
कैपिटल गेन सेल पे लगता है, इसलिए 5 इयर्स डिस्काउंट कर रहे हैं।
पी पी तो निकालेंगे अभी।
कितना आ रहा है? 8332।
Point
सबका 8332 ही आ रहा है क्या? क्वेश्चन नंबर 26 क्लास में क्या करिए, चालू करिए।
कितना आया?
एट थ्री
कर दिखा।
हम डायरेक्ट कैलकुलेट करके
कैसे?
स्टोर करके ये वाला गलती बता देगा।
पॉइंट सेवन थ्री किया, ठीक है।
अरे इसको
ठीक है। हाँ, पूरा सेम ही है तो मेरा कहीं ना
Eight three three two point seven. हाँ, पॉइंट
आई निकालना पड़ेगा।
एक सेकंड, नहीं, ट्वेंटी सिक्स में कैपिटल गेन टेस्ट करने का तो जरूरत नहीं है,
Zero point seven into to the power
क्योंकि प्राइस और वो दोनों दिए हैं। वही वही वही। देखना है।
Six percent के लिए तो कैपिटल गेन लगाइए।
नहीं आ रहा।
सिक्स परसेंट पर एनम तो कैपिटल गेन लगाइए।
इफेक्टिव एनुअल यील्ड निकालने के लिए क्या करेंगे?
एक मिनट, हाँ अब आया।
वो तो हो गया। इफेक्टिव एनुअल रेट निकालने के लिए क्या करेंगे?
हाँ बोल।
इफेक्टिव एनुअल यील्ड निकालने के लिए क्या?
ट्वेंटी सिक्स ना Annual per annum ठीक है।
हाँ।
नहीं
ठीक है, by the loan cost eight hundred, ठीक नेट इफेक्टिव एनुअल यील्ड।
eight into sixty eight
अरे तेरा वो आई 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 हाँ तेरा वो क्या करना उस वाला से टेबल मॉडल।
हाँ आई निकालना है ना, तो कैसे इक्वेशन बनेगा? तो इक्विट किससे करेंगे? अरे यार वो तो मेरे को पता है, तो इक्वेशन अपन कैसे बनाएंगे?
तेरा ये जो है ना सर पी पी है ना, इसी के अंदर वैल्यू डालेंगे।
हाँ।
जैसे पी के अंदर इधर आएगा आठ सौ, एट हंड्रेड इक्वल्स टू तेरा
साठ इंटू जीरो पॉइंट छः।
सिक्स, हाँ सिक्सटी
नहीं, सिक्सटी इंटू पॉइंट सिक्स क्योंकि फोर्टी परसेंट टैक्स
कितना? अच्छा कैपिटल गेन टैक्स तो कर ले। कैपिटल गेन टैक्स किया?
होगा ही।
है
अच्छा
अबे आठ सौ नहीं देते, हजार में बेच रहा है।
नंबर दिया, क्या पता एक नंबर क्वेश्चन हो, क्या पता एक नंबर क्वेश्चन हो ये।
क्या?
तो वो करना ही होगी कैपिटल गेन, पहले कैपिटल गेन टैक्स करना पड़ता है हमेशा। सर आएंगे पहले ये पूछेंगे कैपिटल गेन गेन टैक्स किया?
पे कर रही हूँ ना, पे तो थर्टी परसेंट ही कर रही हूँ।
तो आई ही नहीं है कैपिटल गेन टेस्ट करने के लिए तो। वो छः परसेंट।
बी
ये नहीं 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 नहीं, इसमें नहीं होगा। इसमें हम लोग को पहले अजम्पशन लिखना पड़ेगा ये कैपिटल गेन टैक्स करेंगे। वो खड़ा उतर रहा है, उम्मीदों पे खड़ा उतर रहा है।
ये छः परसेंट वो नहीं, अबे पुल बैक के लिए तो पुल बैक ही तो रेट निकालना है ना।
इनकम टैक्स हाँ पुल बैक रेट भी तो निकालना है।
क्या मतलब? ये निकालना मतलब one minus V to power of ten
payable yearly video भाई ये अच्छा हुआ ईयरली दे दिया।
भाई पहले इसमें V to the power of ten multiply करेंगे, उसके बाद उसका होल का जीरो पॉइंट थ्री निकाल देंगे।
सिक्सटी को क्यों करेंगे
किसको?
सिक्स किसमें कर रहा है
हजार को।
हजार में ना? हाँ
अरे नहीं नहीं, यहाँ देखना, ये जो हजार माइनस आठ सौ जिसमें कैपिटल गेन टैक्स लगता है, इसमें पहले ये दो सौ को V to the power ten ले जाएंगे, उसके बाद जीरो पॉइंट थ्री करेंगे ना, है ना?
हम्म, हाँ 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 हाँ।
नहीं, वो तो रेशियो वाला जो रेशियो है।
फिट हो जाएगा सारा
भगवान की दया से हो जाना चाहिए। ओ वन प्लस एक्स को ले बोल एक्स
वन प्लस बी क्या होता है? वन प्लस एक्स ना?
one plus x two minus one.
One plus x Y ले लेंगे। पर आई भी तो इंटर नहीं है भाई।
मजाक हो रहा है। थर्टी सिक्स हो गया ना। नीचे में एक्स माइनस वन करना पड़ेगा।
कहाँ पे?
इधर ये, ये एट एन है ना उधर। अगर तुम, अच्छा तुम ये आई ले लिया।
हम आई लिया, हम वही इसलिए तुम नहीं लिया वो एक्स माइनस वन, इसीलिए तो। वन से स्टार्ट होगा। भाई सही आ जाए वापस, मेहनत नहीं हो।
फिट हो गया पूरा। क्या बात कर रहे हो?
अरे आ गया पूरा मेरा ये। देखा
आंसर है
फाइव पॉइंट एट वन।
जो सब करो।
अबे हिला मत,
साला इंटरपोलेट होने में दो जन्म लगता है। फाइव पॉइंट फाइव में आया, फाइव सिक्स के बीच में आया।
हाँ वही तो बोल रहा हूँ।
Five six five point four seven eight eight seven eight. आप क्या क्या हुआ? थोड़ा टाइम लगेगा आपको इंटरपोलेशन सीखने में, इतना जल्दी नहीं सीख पाएंगे।
देखा तो फाइव पॉइंट एट फोर था कि सिक्स पॉइंट एट फोर था?
तो माने में हाँ देखते हैं।
हाँ फाइव पॉइंट एट फोर
हाँ
एट हाँ एट फोर।
आप नहीं खाता है।
नहीं नहीं सही है फिर।
फाइव पॉइंट जीरो नाइन
एट फोर गलत है, बहुत गलत है।
बेशरम।
ओए, हमको क्या पता तुम इतना गलत है।
सर ये तो सही है ना, देखो
तुम आई फिटिंग किया ना, मेरे को बोला आई से फिट का डायरेक्टली we to the power नहीं मतलब वन प्लस एक्स प्लस अच्छा।
आई ही किया मैंने। वही किया, वही किया। ठीक है।
ये कितना परसेंट पे चलेगा?
ये क्या किया है?
Sixty five percent I to the power ten.
बाकी सारी चीज का क्या?
दो सौ दो सौ इंटू जीरो पॉइंट थ्री सिक्सटी।
अच्छा।
अरे फिटिंग नहीं हो रहा था भाई, क्या करें?
बाप रे, तुम कितना मगजमारी किया था।
क्या
मैं भी वैसे ही कर लूँगा।
मेरा फाइव पॉइंट एट फोर आया था।
बाप रे, तुम बहुत सिंप्लीफाई कर दिया।
अभी तो फिट हुआ ना भाई।
वैसे भी हो जाता, मेरा तो हो गया था।
गलत आया ना।
अरे तो वो इक्वेशन गलत हो गया तो मैं क्या कर सकता हूँ? मतलब कैलकुलेटर क्या कर सकता है?
सिक्सटी
कौन सा कर रहा है?
ये वाला भी मेरा
भाई तुम क्या चीज़ ओमिट किया है?
देख ले भाई।
अच्छा माइनस एट हंड्रेड नहीं किया तुमने।
ये देखो दोनों का
माइनस
वन माइनस।
हाँ, सेवन एट नाइन पॉइंट
ये वाला इक्वेशन में ये पी को फाइंड करना था ना, तो ये पी को इस साइड लेके जाएंगे सॉल्व करने के लिए, तो कैसे और, और क्या
हाँ, ला, ला सकते हो। पी तेरा हो जाएगा, पी, पी ब्रैकेट खोल one plus zero point zero one minus zero point two V two power five.
two V to the power five, two कैसे हो गया?
Zero point two है ना।
अच्छा जीरो पॉइंट टू, मतलब ये पी को तुम बोल रहे इधर लेके जाएंगे, तो पी हम कॉमन ले लेंगे, one plus V to the power five zero point
हाँ, पहले तेरा तरीका से कर लेते हैं, उसके बाद अपना तरीका से करेंगे फिर से।
one minus plus
सबको आने में लगता टाइम है। आंसर क्या ये है ना?
हाँ।
फाइव पॉइंट एट नाइन। अब मैं अपना करूँगा, मेरा ईगो आ गया बीच में, मेरा ईगो हर्ट किया।
ये दोनों में वो नहीं देगा फाइव पॉइंट एट फोर। ये ज्यादा क्लोज है ना फाइव हंड्रेड से, ज्यादा क्लोज है।
शांत
आज ना वो है मोटिवेटेड है पूरा करने के लिए।
हाँ।
एक मिनट।
आज ना वो है मोटिवेटेड है पूरा करने के लिए।
एक मिनट।
चालीस चालीस
बड़ा
तीन चार निकाला, इसको चार निकाला।
वन टू।
हाँ अब सही लग रहा है मेरे को थोड़ा। मैं एक्चुअली ट्वेंटी परसेंट दे दिया था कैपिटल गेन टैक्स। पिछला पिछला वाला इसमें छाप रहा था ना, तो इसीलिए ट्वेंटी परसेंट छाप दिया था मैंने।
अरे हम पिछला क्वेश्चन में ही गलती
पिछले स्क्रैच से करना चाहिए सर। भाई ऋषभ टीने बोले दिया और आंसर। होप क्यों छोड़ दिया जीवन से? जीवन से होप क्यों छोड़ देता है?
नहीं आंसर नहीं और एक
बैठा तेरे पास।
और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का वो अपना स्टेप
आपका आज के ट्वेंटी फाइव हो गया बिना छापे।
पहले ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन लगेगा तो एक बार में नहीं
इक्वेशन आपसे बनाया गया
नहीं बनाए, नहीं बना।
सर से बोल दीजिए कि नहीं होना, सबको बैच में शिफ्ट करेंगे, कुछ तो करेंगे।
26 देखो, a loan of 1000 bears interest 6% per annum payable yearly and will be redeemed at par after 10 years. Investor liable to income tax and capital gain tax at the rates 40 and 30% buys the loan for 800. 800 में लोन बाय किया है, ठीक है, नॉमिनल, अच्छा देखो 800 में लोन बाय किया है और 1000 का नॉमिनल अमाउंट है और तुम्हारा इसमें कूपन रेट 6% का है, तो 1000 का 6% 60, 60 का 60% 36, तो 36 A ten plus 1000 V to the power 10 minus हजार माइनस आठ सौ दो सौ, दो सौ का 30% कब लगेगा? 10 साल बाद। सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो यहां से ऐसे आएगा 36 ए टेन प्लस नौ सौ चालीस we to the power 10, क्योंकि 60 तो चला जाएगा ना कैपिटल गेन टैक्स, 200 का 30% 60, सॉल्व करके कितना आ रहा है आंसर?
Five point eight
5.84%। अब इसके बाद हेडिंग लगाना ऑप्शनल रिडेम्पशन डेट्स।
दो मिनट लगेगा, पहले सुन लो, बहुत इजी चीज है। पैसा, मनी, तो पैसा पहले मिलना बढ़िया है कि बाद में? पहले। तो Best केस सिनेरियो क्या हो जाएगा? सबसे पहले मिला हुआ पैसा। वर्स्ट केस सिनेरियो क्या हो जाएगा? सबसे आखिर में मिला हुआ पैसा। ठीक है। लॉस अभी होना बढ़िया है ना बाद में? बाद में। तो लॉस का केस में Best केस सिनेरियो क्या है? बाद में। वर्स्ट केस सिनेरियो क्या है? अभी। ठीक है ना। तो ऐसे ही कैपिटल गेन अगर है तो इसमें बनाएंगे Best केस सिनेरियो, एक बनाएंगे worst case scenario. Best case scenario में क्या लिखेंगे? अर्ली, यहां पर लिखेंगे लेट। अब कैपिटल लॉस अगर है, Best केस सिनेरियो क्या हो जाएगा? लेट, और इसका वर्स्ट केस सिनेरियो क्या हो जाएगा? अर्ली। अब मेरा बात सुनो, लॉस बाद में क्यों बोल रहे हैं और गेन पहले क्यों बोल रहे हैं? गेन पहले होगा तो गेन का पीवी सबसे ज्यादा आएगा। समझ लो मेरे को पांच हजार रुपए का गेन होने वाला है, अगर आज हो गया तो उसका वैल्यू पांच हजार, एक साल बाद हो गया तो उसका प्रेजेंट वैल्यू पांच हजार वी, दस साल बाद हो गया तो उसका प्रेजेंट वैल्यू पांच हजार we to the power ten. अगर लॉस है, लॉस सबसे बाद में होगा तो उसका पीवी सबसे कम। लॉस अगर बीस साल टना और लॉस अगर दस साल टना, तो जब बीस साल टनेगा तो पीवी ज्यादा, आई सॉरी पीवी कम। तो लॉस में Best केस सिनेरियो होगा लेट। सबसे लास्ट में लॉस हो तो ही बढ़िया है, क्योंकि उसके हिसाब से पीवी सबसे कम आएगा। और गेन में पीवी सबसे ज्यादा कब आएगा? जब सबसे जल्दी गेन होगा। ठीक है ना। अब ऑप्शनल रिडेम्पशन डेट से क्वेश्चन पढ़ो, क्वेश्चन नंबर 29। लॉस का केस में दोबारा से बोल रहे हैं, Best केस सिनेरियो लेट क्यों है? क्योंकि उसका पीवी सबसे कम आएगा। यहां पर लिख दो पीवी कम पीवी ज्यादा। A fixed interest stock with a coupon of 8% per annum payable half yearly in arrear can be redeemed at the option of the borrower at any time between 10 to 15 years. The stock is redeemable at par. Investor subject to tax at 25% on income only wishes to purchase 100 nominal of the stock. Calculate the maximum price the investor should pay in order to obtain a net yield of 7%. At least 7%. ये लो कॉपी हो गया सबका? हाँ, क्वेश्चन नंबर 29। पहले क्रेडेंशियल्स देखो। 8% बोला है हम लोग को हाफ ईयरली इन एरियर, ठीक है, 10 से 15 साल के बीच में हम लोग रिडीम कर सकते हैं। इनकम टैक्स हम लोग को दे दिया है 25%। यील्ड बोला है एटलीस्ट सेवन परसेंट। मेरे तरफ देखो, हम बोलते हैं पास मार्क चालीस है, मेरे को आया नब्बे है, तो हम पास है कि हम फेल है? पास है। चीज समझना, यील्ड बोलता है मिनिमम सात परसेंट चाहिए। अब अगर मान लो हम लोग Best केस सिनेरियो लेते हैं, अगर मान लो हम लोग Best केस सिनेरियो लेते हैं, अगर Best टू Best मेरे को सात परसेंट का रिटर्न आएगा, तो जब केस उससे हल्का ढीला पड़ेगा तो रिटर्न गिरेगा, माने वर्स्ट केस में सात से कम आएगा। और अगर वर्स्ट केस में मेरे को सात परसेंट आएगा तो Best केस में उससे ज्यादा आएगा। तो एटलीस्ट सेवन परसेंट का मतलब क्या होता है? वर्स्ट टू वर्स्ट मेरे को कितना परसेंट का रिटर्न चाहिए? तो जब भी ये टर्म देखेंगे हम लोग वर्स्ट केस सिनेरियो लेके करेंगे ना। वर्स्ट केस सिनेरियो तो डिपेंड करेगा ना कि कैपिटल गेन है कि कैपिटल लॉस है। सर किस चीज का सिनेरियो का बात करें? देखो यहां पर ऑप्शनल रिडेम्पशन डेट्स है दस से पंद्रह साल, माने जो बोरोवर है वो कभी भी रिडीम कर सकता है दस से पंद्रह साल के बीच में। दस से पंद्रह साल के बीच में ऑप्शन ऑफ the borrower, ठीक है, तो वो दस से पंद्रह साल के बीच में कभी भी रिडीम कर सकता है। तो यहां पर सबसे पहले हम लोग को क्वेश्चन में देखना पड़ेगा कि कैपिटल गेन हो रहा है कि कैपिटल लॉस हो रहा है। चलो तो हम लोग क्या करेंगे, I two at the rate seven percent और यहां पर हम लोग निकालेंगे one minus T one into D by R. Solve करिए इसको। हाँ, आई टू बड़ा आ रहा है, so there is a capital gain. अब कैपिटल गेन में Best केस सिनेरियो क्या हो जाएगा, दस साल, और वर्स्ट केस सिनेरियो क्या हो जाएगा, पंद्रह साल। दस साल क्यों? क्योंकि पीवी सबसे ज्यादा। पंद्रह साल वर्स्ट क्यों? क्योंकि पीवी सबसे कम, ठीक है ना। हम लोग को बोला है मिनिमम सात परसेंट का रिटर्न तो चाहिए ही चाहिए, तो हम लोग वर्स्ट केस सिनेरियो लेके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, माने हम लोग पंद्रह साल लेके इसको सॉल्व करेंगे। तो कैसे करेंगे ध्यान देना, zero point seven five into eight A to fifteen plus hundred V to the power fifteen. हम लोग को यहां पर क्या निकालना है, प्राइस निकालना है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, एट the rate seven percent आपका आंसर आ जाएगा। हाँ वंशिका बोलो।
At most.
हाँ हाँ, बट वैसा कभी क्वेश्चन आता नहीं, क्योंकि इन्वेस्टर कभी ये नहीं सोचता है कि ज्यादा से ज्यादा कितना आ जाएगा। इन्वेस्टर ये सोचता है खराब से खराब में कितना आएगा, because investor का खून में है रिस्क एवर्स। रिस्क एवर्स का मतलब क्या होता है, हम लोग को लॉस से डर लगता है, प्रॉफिट जितना भी आ जाए हम लोग को उससे फर्क नहीं पड़ता है। ऑप्शनल रिडेम्पशन डेट से फिर से रिडीम करेंगे। कैपिटल गेन में Best केस सिनेरियो देख लो, Best केस सिनेरियो क्या होगा, सबसे जल्दी क्योंकि पीवी ज्यादा आएगा। वर्स्ट केस क्या होगा, सबसे लेट। कैपिटल लॉस में Best केस क्या होगा, सबसे लेट क्योंकि पीवी एकदम कम आएगा। अब हम लोग को यहां पर देखना पड़ेगा कैपिटल गेन हो रहा है कि लॉस हो रहा है, टेस्ट करके, एंड अकॉर्डिंगली फिर हम लोग सम को बनाएंगे, ठीक है। जैसे यहां पर, आ, गेन हो रहा था तो गेन में Best केस सिनेरियो नहीं लेके वर्स्ट केस सिनेरियो ले रहे हैं। क्यों वर्स्ट केस सिनेरियो ले रहे हैं? क्योंकि हम लोग को बोला है हम लोग को कम से कम सात परसेंट का रिटर्न चाहिए, और अगर वर्स्ट केस सिनेरियो में सात परसेंट का रिटर्न आएगा तो Best केस में तो उससे ज्यादा ही आएगा। ये लिख लो, ये लिख लो, अगर वर्स्ट केस सिनेरियो में सात परसेंट का रिटर्न आएगा तो Best केस में उससे ज्यादा ही आएगा। हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखना। A fixed interest stock coupon eight percent half yearly, दस से पंद्रह साल, redeemable at par, income tax दे दिया है, हंड्रेड नॉमिनल ऑफ the stock और परचेज प्राइस दे दिया है। बोलता है calculate the minimum net yield this investor could expect. अब हम लोग को बोलता है मिनिमम नेट यील्ड निकालने बोल रहा है, ठीक है, मिनिमम नेट यील्ड। सो अब यहां पर देखो कितना में खरीदा है, एक सौ दस में खरीदा है, और बेच कितना में रहा है, सौ में, तो क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। लॉस का केस में वर्स्ट केस सिनेरियो क्या है, दस साल, तो दस साल लेके सबको करेंगे, ठीक है। कैसे करेंगे देखो, purchase price is equal to eight A to ten, ten की फाइव है, हाँ eight A to ten into zero point seven five plus hundred V to the power ten. Solve कर लीजिए इसको, बताइए कितना आ रहा है।
मिनिमम नेट यील्ड
यहाँ तो प्राइस की जगह 110 हो जाएगा ना, यील्ड निकालना है ना।
हाँ प्राइस दिया हुआ है, I am really sorry.
Minus
लिखना minimum yield is equal to worst case scenario capital loss which is 10 years.
Sir इसमें
इसमें कैपिटल गेन हो रहा होता तो फिफ्टीन लेते।
हम्म, क्या हुआ, एक सेकंड रुको, तुम बोलो।
कैपिटल लॉस में दस साल तो Best केस सिनेरियो हो गया ना।
कैपिटल लॉस में Best केस सिनेरियो तुम देखो कॉपी में क्या लिखा है।
सबसे कम बोला।
कैपिटल लॉस जितना बाद में होगा उतना बढ़िया है। उल्टा लिख लेगा कॉपी में। कितना आ रहा है यील्ड?
Four point eight.
4.8 is the correct answer. ठीक है, हो गया ला।
31 देखो, एक चेंज है 31 में, इन्वेस्टर हुई subject to tax at 25% on income and capital gain. तो ये सेम ही क्वेश्चन है, इसमें हम लोग का गेन आएगा, क्रेडेंशियल तो सेम ही रहेगा। तुम लोग आई टू निकालेगा at the rate 7%, 1 minus 0.25 into eight by hundred, तो वही तो आएगा ना, कैपिटल गेन आएगा। हम लोग क्या बोला है, एटलीस्ट बोला है, तो वर्स्ट केस सिनेरियो क्या हो जाएगा मेरा, 15 साल। अब इसका इक्वेशन बनाइए, प्राइस निकालना है हम लोग को। So price is equal to 6 A two कितने साल का है, 15 plus 100 V to the power 15 less, अभी लेस क्या होगा, 100 माइनस प्राइस का 25%, कब होगा, 10 साल बाद, 15 साल बाद, सॉरी। अब इस पूरा चीज को पुल बैक करेंगे एट the rate 7%। समझ गया ना, कैपिटल गेन हो रहा है, कैपिटल गेन का वर्स्ट केस सिनेरियो, क्योंकि मिनिमम यील्ड ऑफ 7% बोला है, तो वर्स्ट केस सिनेरियो क्या है, 15 साल है ना।
सर एट एट सिक्स लिखे है
हाँ
P is equals to six.
हाँ, तो एट इंटू पॉइंट सेवन फाइव कितना होता है, यहां तक देख लो एक बार। क्वेश्चन नंबर 32 फिर क्लास वर्क में करना है तुम लोग को, चालू करो।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है।
कितना परसेंट है?
आंसर कितना है? बी का?
नाइनटीन पॉइंट ज़ीरो, हाँ सही है।
जीरो नाइन्टी वन ना?
हम्म।
कितना परसेंट थे?
थर्टी टू।
नहीं चेंज
वाह भाई वाह।
This
Sir the income tax eight into point seven five.
one one Rise 604%. Cash
अच्छा।
5% share from company. The last dividend was paid 8 per share. 8 per share 5%
कितना साल तक चलेगा? कितना साल तक चलेगा?
हमें राइज भी हुआ ना फोर परसेंट का।
हाँ। तो लास्ट
कितना साल तक?
कितना साल तक वही तो नहीं मिल रहा। नंबर ऑफ इयर्स ही नहीं मिल रहा।
एक ही साल के लिए और क्या।
वाह भाई वाह, गजब।
अरे प्राइस निकालना है फर्स्ट ईयर में तो। हाँ
नीचे भी कुछ नहीं लिखा हुआ है, समी खत्म है। कि भाई इधर देखिए, इधर वो बुक निकालिए ना, बुक में तो ओरिजिनल क्वेश्चन है, उसको नहीं मिला। मिला क्या? Financial अरे आप तो छोड़ ही दिए। भाई को कर चुके। किधर है भाई? पलटाए जा रहे, पलटाए। हाँ मिल गया। देखो कुछ तो हो भाई नहीं।
इन्फिनिटी पर
भाई
क्या कर रही हो तुम? दिखाओ तुम इक्वेशन दिखाओ।
मजाक।
अरे ये
जब तक जिंदा रहेगा तब तक
सही में।
भाई ऐसा कोई कंपनी हमें मिल जाए ना।
फिफ्टीन है इसको ट्वेंटी फाइव ही
आठ रुपया zero point six five plus आठ रुपया zero point six five into one point one four.
राइस किया है ना।
अबे बारह परसेंट पे वो भी तो लेना पड़ेगा।
क्या चीज़?
हाँ तो इसको ये करना है।
नहीं, वन पॉइंट जीरो फोर स्क्वायर कौन करेगा?
वही मैं सोच रहा हूँ। एक मिनट, वन पॉइंट जीरो फोर राइज कर रहा है बारह परसेंट पे, इधर होगा अलग, नहीं अलग अलग नहीं होगा, ऐसा नहीं, ईयरली सेम है।
मेरे को तो इतना पता।
अरे
चलो बी टू समझ में आ रहा है, ये भी ठीक है।
तुम करो मेरे को
बी, बी तो है, बी तो है। वन पॉइंट जीरो फोर का स्क्वायर ही समझ में नहीं आ रहा है। हाफ ईयरली है क्या? The dividend to rise four percent the last है पेड एनुअली है।
नहीं
अच्छा अच्छा, मेरा कर रहा है ये क्या पिछले बार का बताया है ना, इस बार का पे नहीं हुआ है, तो इस बार तो चार परसेंट राइज होगा, और लेकिन इस बार तो इसको मिलेगा नहीं, एक्सक्लूडिंग डिविडेंड है, तो अगले साल उसको मिलेगा, तब उसको द- दो बार चार परसेंट राइज करके मिलेगा जब अगले बार मिलेगा, क्योंकि इस बार का इसको मिल नहीं रहा है और पिछले बार का तो देखो पता है,
इस बार क्यों नहीं मिला था?
इस बार एक्सक्लूडिंग डिविडेंड वाला बॉन्ड खरीदा है ना ये।
अच्छा समझ गया।
बहुत चमार लोग है, बहुत चमार लोग।
तुम क्यों इतना मारे यार तुम
डेटा
वही तो उसको दे
नहीं भाई,
zero point zero zero point six five square one by
तुम क्या लोगे? मैं तो टाइम पास कर गया पूरा दिन, बहुत चिल हो गया पूरा दिन बर्बाद हो गया।
Xavier वाला बच्चा बोल रहा है कि उसका दिन बर्बाद हो गया। ये जेवियर वाला बच्चा बोल रहा है, मारो पटक से।
नहीं भाई, कहाँ मारा? नहीं भाई,
झूठ बोलता है। अरे जेवियर वाला लड़का बोलते हैं कि वो पूरा दिन चिल मारा, कॉलेज में क्या कर रहा था
हाँ टाइम, अरे आज टाइम पास हो गया।
भाई? ये लोग के लिए सांस लेना भी टाइम पास होता है इन लोग के लिए।
हाँ डोनेशन है ना। एक्चुअली जेवियर्स का पाँच स्टूडेंट को बहुत दिया एंड डोनेशन
कितना परसेंट है?
आंसर बता दो भैया।
सही हो, क्या चेक करना चाहते हो?
हो गया। अब सही है कि नहीं मेरे को नहीं पता, पर आंसर आया है और मेरे को इधर तो दिख नहीं रहा है। थर्टी फोर पॉइंट एकदम सही आंसर। फाइव, इससे ज़्यादा एक्यूरेसी नहीं मिल सकता। तो ये
ए हेडिंग लगाओ, ex dividend versus cum dividend. अब सुनो, अगर मान लो हम एक पौधा लगाए, रुको एक मिनट, हम एक पौधा लगाए, हेडिंग लगाना ex dividend versus cum dividend, ठीक है। अगर जिसको सुनना है सुनो, नहीं सुनना है तो हु हा हे हे हो हो करते रहो। हम एक पौधा लगाए, हम उसमें पानी डाले, बीज बोए, पौधा उगने लगा, ठीक है। पौधा था सेब का, एप्पल ट्री। क्या हुआ, जैसे ही उस पौधा में पहला फल आया, कोई और उसको आके तोड़ के ले गया। बेशरम का बात नहीं है, वो तो तुम है।
बताओ क्या करें हम उस आदमी का? चाटा। और ऑनलाइन से बताइए उस आदमी का क्या करना चाहिए, समझ रहे? तो हम एक पौधा खरीदे, एकदम हम एक पौधा खरीदे, उसको बीज बोए, सींचे, पानी डाले, चील कौए से उसका ध्यान रखे, सांप से उसका ध्यान रखे, ठीक है, ठंड में उसको फोटोसिंथेसिस किए, ठीक है। फोटोसिंथेसिस करने का मतलब ये है कि सनलाइट में उसको रखे, ठीक है ना, सर्दी में इसको ज्यादा जाड़ा ना लग जाए, ऐसे करके ध्यान रखे, <laughs> ठीक है। तो अभी क्या है, जैसे ही पहला फे, ये देखो ये फल उग गया इसमें, और ये कोई उसको तोड़ के ले जा रहा है, तो कैसा लगेगा बताओ? यही कॉन्सेप्ट है एक्स डिविडेंड और कम डिविडेंड का, ठीक है। अब सुनो, तुम एक शेयर खरीदा, रिलायंस इंडस्ट्रीज, शेयर का भाव है 2600, तुम 2600 में एक शेयर खरीद लिया, तो कंपनी पूरा साल काम किया, तुम कंपनी का मालिक। कभी भी अपने आप को ना छोटा नहीं समझना चाहिए, कभी भी। मान लो तुम कोई लाविश पार्टी में गया, मेरे संग ऐसा हुआ है, पहले हम बहुत अंडर कॉन्फिडेंट फील करते थे, लड़की लोग इंग्लिश में बात करते थे वहां पर ग्रुप में, hey you know that that ऐसे करके, अब ना तो भाई वहां जबान ही नहीं निकले, okay yes okay yes no, बस इतना ही। बट आज अब हम कॉन्फिडेंट फील करते हैं, ठीक है, वो लोग बोलते हैं या अमलिया, ठीक है। तो तुम एक रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर खरीदा, कंपनी का सारा प्रॉफिट, सारा नुकसान का मालिक कौन? तुम। 2600 का शेयर अगर मान लो 2000 हो जाए तो नुकसान कौन बियर करेगा? तुम, ठीक है। और 2600 का शेयर अगर 3000 हो जाए तो प्रॉफिट कौन बियर करेगा? तुम। कंपनी प्रॉफिट कमाया, कंपनी प्रॉफिट कमाया, कंपनी अर्निंग पर शेयर दिया, अर्निंग पर शेयर दिया 30 रुपया का फॉर एग्जांपल। कंपनी ये सोचा इसका 50% हम लोग प्लॉ बैक कर लेते हैं, माने अपने पास रख लेते हैं to expand for future operation, और 50% हम लोग डिविडेंड डिक्लेयर कर देते हैं। तो 30 रुपए का पंद्रह, पचास परसेंट कितना होता है? इसको हम लोग बोलते हैं डिविडेंड पॉलिसी, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं डिविडेंड पॉलिसी। कितना डिविडेंड दें? पूरा पैसा अपने पास रख लें कि पूरा पैसा डिस्ट्रीब्यूट कर दें, या फिर कुछ परसेंटेज करें? इसको बोलते हैं dividend policy of the company. So if the company is declaring very less dividend, हाँ जू मार रही हो ना, what were doing like this, listen to me, okay.
सोचो तो तुम लोग अब मेरे तरफ देख रहे हो, मैं ऐसे कर रहे हैं, कैसा लगेगा मेरे को? तुम लोग को देखने में कैसा लगेगा? अजीब लगेगा ना? एक कुछ देखो, वो ऐसे कर रही है, ऐसे ऐसे बाल बारी है, कोई नाखून खा रहा है, हमको कैसा लगेगा? इसको बोलते हैं डिविडेंड पॉलिसी। तो कितना रुपए का डिविडेंड मेरा बनता है? हम पूरा से एक साल रखे, एक दिसंबर लिए थे और एक दिसंबर को पूरा एक साल रखे, बेच, हम बोला बेचे, ठीक है। तो कौन बोला समझ गए यार, ठीक है। तो पंद्रह रुपए का डिविडेंड आ रहा है, तो ये पंद्रह रुपए का डिविडेंड का मालिक कौन? हम मालिक, क्योंकि हम कंपनी का शेयर, हम कंपनी का मालिक, तो पंद्रह रुपए का मालिक कौन? हम। बट हम खरीदे थे एक दिसंबर को, और जैसे एक दिसंबर खरीदे, मान लो एक दिसंबर इक्कीस को हम खरीदे थे, और तीस सितंबर को गर्लफ्रेंड का बर्थडे आ गया। ब्रेकअप नहीं बोले, हम बोले गर्लफ्रेंड का बर्थडे आ गया, ठीक है ना। वो बोली अब की बार गिफ्ट लेते आना, तो तीस सितंबर बाईस को हम वो शेयर बेच दिए। तो शिट का बात ही नहीं है यार, कितना महीना हम उस शेयर को पाले पोसे और रखे, नौ महीना यहां और एक महीना दस महीना। हिसाब से अगर पंद्रह रुपए का डिविडेंड बनता है तो पंद्रह का दस बाय बारह मेरा भी तो बनता है, हाँ बनता है ना मेरा दस बाय बारह, हाँ कि ना? बट ये जब हम बेचेंगे ना, समझो बात को, कंपनी पूरा साल पहले प्रॉफिट कमाता है, फिर कंपनी अपना प्रॉफिट का एनालाइज करके टैक्स वैक्स करके पैट निकालता है, profit after tax. Profit after tax में जो भी सारा एडजस्टमेंट करना होता है उसको करने के बाद में उसको नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करता है, तब जाके मेरा अर्निंग पर शेयर आता है। और अर्निंग पर शेयर जब आ जाता है उसमें कंपनी ये डिसाइड करता है कि हमको कितना परसेंट डिविडेंड देना है, वहां से मेरा डिविडेंड पे आउट रेशियो या फिर डिविडेंड पर शेयर आएगा। मान लो dividend pay out ratio is fifty percent जैसे इस केस में है, तो जो भी अर्निंग पर शेयर होगा उसको उस रेशियो से मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरा डिविडेंड पर शेयर आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये तो साल खत्म होने पे होगा ना। In India the financial year is एक अप्रैल से लेकर के थर्टी फर्स्ट मार्च, ठीक है। तो जैसे मान लो कंपनी का अकाउंट्स फाइनलाइज होता है, जून होता है, जून हो जाता है, फिर टैक्स वगैरह पेमेंट वेमेंट करता है, तो कंपनी जनरली जैसे मान लो आ, अभी क्या चल रहा है तुम्हारा बाईस, बाईस चल रहा है ना, तो company will pay the dividend for the year twenty one twenty two, like first April twenty one to thirty first March twenty two, roughly in the month of September somewhat. And if you need to sell the share in the month of August, then you're losing out on the dividend, which you're not getting, which the company might declare in the month of September. So, क्या होता है, कंपनी का शेयर प्राइस में ना सारा चीज रहता है। कंपनी का share price includes the profit of it, everything is included in the company share, ठीक है। अब जैसे क्या होता है, ऐसे तो कंपनी के लिए हिसाब रखना मुश्किल हो जाएगा। डेली बेसिस में बहुत सारा शेयर्स पे ट्रेडिंग हो रहा है। जैसे मान लो आज ये खरीद रहा है, कल वो बेच रहा है, ऐसे करके होता है ना। एवरी बायर, आज तुम किसी को बेच रहा है तो कोई तो खरीद रहा है ना। तो कंपनी कैसे ट्रैक रखेगा कि कौन कितना दिन के लिए रखा है? पहले प्रॉब्लम समझो, फिर तुमको यह समझ में आएगा कि किस तरीके से शेयर मार्केट में काम होता है, ठीक है ना। पहले प्रॉब्लम समझो। आज जैसे मान लो हम कोई शेयर आज लिए, कल बेच देते, इसको बोलते हैं BTST, buy today sell tomorrow. DP में आने में, डीपी मतलब क्या होता है, बेसिकली जहां पर मेरा डीमैट शेयर्स रहता है, डीपी में आने में दो दिन लगता है। आज अगर तुम बाय करेगा, आज थर्सडे है तो तुम्हारा डीपी में शेयर रिफ्लेक्ट होगा मंडे को, सैटरडे संडे मार्केट बंद रहता है, ठीक है ना। तो डीपी में तुम्हारा शेयर आने में दो दिन लगता है। तो इसीलिए कंपनी बोला हम एक रिकॉर्ड डेट रखेंगे, ठीक है। कंपनी सबसे पहले क्या करता है, कंपनी सबसे पहले एक अनाउंसमेंट करता है। इस अनाउंसमेंट को हम लोग बोलते हैं डिविडेंड अनाउंसमेंट। तो इस अनाउंसमेंट में क्या लिखा रहता है, जितने भी मेरे कंपनी के मालिक हैं, ए मालिको, ठीक है, सुन लेना जा ध्यान से। कंपनी क्या बोलता है, जितने भी मेरे कंपनी के मालिक हैं या फिर जिन जिन के पास मेरे कंपनी का शेयर रहेगा ऑन 16 सितंबर 22 मैं उनको 10 रुपया का डिविडेंड दूंगा। वाह सर, ये तो गजब नियम है। तो इसका मतलब तो ये हो गया कि दो वर्किंग डे पहले शेयर खरीद लो, 16 तारीख को डीमैट में रिफ्लेक्ट करेगा और कंपनी का रिकॉर्ड बुक में तुम आ जाएगा। कंपनी क्या बोला, 16 तारीख को जिसके पास भी मेरा कंपनी का शेयर रहेगा उसको हम डिविडेंड देंगे। अब तुम 16 तारीख को कंपनी का बुक्स में आ गया, मतलब 14 तारीख को जो कंपनी का शेयर बेचा वो बेवकूफ, अभी तक के लिए वो बेवकूफ, लेकिन बेवकूफ तुम। सुनो कैसे कैलकुलेशन होता है, ध्यान से सुनो। 16 तारीख को कंपनी का जो शेयर प्राइस है उसको बोलेंगे कम डिविडेंड। कम डिविडेंड का मतलब क्या होता है, डिविडेंड लेके। 16 तारीख को कंपनी का जो शेयर प्राइस है इसमें सब है। बात समझो, डिविडेंड कहां से ला रहा है, पैदा कर रहा है। डिविडेंड कहां से आ रहा है, डिविडेंड तो प्रॉफिट से आ रहा है, और प्रॉफिट तो कैपिटल का पार्ट है, प्रॉफिट तो कैपिटल का पार्ट है, शेयर कैपिटल, जितना शेयर कैपिटल उसमें ऐड करते हैं ना, रिजर्व और नेट प्रॉफिट, तो अभी तो वो शेयर प्राइस में रिफ्लेक्टेड है। माने 16 तारीख का जो शेयर प्राइस रहेगा उसमें डिविडेंड रहेगा। बात समझा? मान लो हम एग्जिट लेते हैं, हम एग्जिट लेते हैं 2630 में, फॉर एग्जांपल हम एग्जिट लिए, हम जितना में भी खरीदा हम 2630 में बेच दिया, हम जो शेयर बेचा वो कम डिविडेंड शेयर बेचा, माने इसमें डिविडेंड है।
अब क्या होगा पता है, ये रिकॉर्ड डेट है, इसको बोलते हैं रिकॉर्ड डेट। इसको पापा कभी मान लो पापा का शेयर मार्केट में काम करते ही होंगे, थोड़ा बहुत खबर वबर का न्यूज पापा के पास आता होगा तो पापा थोड़ा बहुत लिया बेची करते होंगे, ठीक है। लेकिन आज के बाद अगर कभी तुम्हारे पापा या फिर मम्मी तुमसे पूछे या फिर कोई बिल्डिंग के अंकल पूछ ले, बेटा तुम ये कोर्स कर रहे हो बताओ तो डिविडेंड कहाँ कैसे क्या होता है, मेरे को समझ में ही नहीं आ रहा है, तब उसको समझाना बैठा के। और यही अगर ये हम नहीं समझाते, तुम लोग का दस मिनट तो बच जाता, लेकिन तुम्हारी इज्जत में एल लग जाता। तुम लोग इतना बड़ा कोर्स कर रहे हो, तुम लोग बोलते हैं रिकॉर्ड डेट डिविडेंड, नहीं नहीं वो तो हमारा नहीं है, हम लोग साइंस से हैं, ActuarialScience है ना। <laughs> सोलह तारीख को रिकॉर्ड डेट है। अब होगा क्या, सत्रह तारीख, अब आता है सत्रह तारीख। सत्रह तारीख को जब कंपनी का मार्केट, माने जब मार्केट खुलेगा तो कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो ट्रेड करेगा एक्स डिविडेंड। एक्स डिविडेंड का मतलब क्या है, तुम ये सोच के लिया चौदह तारीख को कि सोलह तारीख को कंपनी का बुक्स में आ जाते हैं और ये जो फोकट का जो मेरे को कितना रुपया दिख रहा था पंद्रह रुपया, वो लेके सत्रह तारीख को सलटा देंगे। लेकिन हो गया तुम्हारे संग धोखा। जो क्लोजिंग था, मान लो प्रीवियस क्लोजिंग था छब्बीस सौ तीस, अब अगला दिन कंपनी का जो शेयर खुलेगा, खुलते ही उसका दाम हो जाएगा छब्बीस सौ पंद्रह। प्रोवाइडेड कि और कोई मार्केट फोर्सेस एक्ट नहीं कर रहा है। ये पंद्रह रुपए का जो एडजस्टमेंट है ये कंपनी का शेयर प्राइस में हो जाएगा। क्यों क्यों बोलो तो सोलह तारीख को जो लोग का पास शेयर था वो लोग को तो पंद्रह रुपए मिलेगा, नहीं समझा क्या? अगर सत्रह तारीख को भी, अगर सत्रह तारीख को भी अगर मान लो कम डिविडेंड प्राइस में ट्रेड कर रहा है तो तुम तो बेच के निकल गया और पंद्रह रुपए का तुम्हारा आर्बिट्राज हो गया, कोई रिस्क नहीं और पूरा प्रॉफिट है तुम्हारा पंद्रह रुपया। इसीलिए सत्रह तारीख को जो कंपनी का शेयर प्राइस ट्रेड करेगा वो एक्स डिविडेंड ट्रेड करेगा। इसका मतलब क्या, अब उस शेयर प्राइस में क्या डिविडेंड इंक्लूडेड है पंद्रह रुपया का? The answer is no. इस तरीके से एडजस्टमेंट होता है, नहीं तो खोजते रह जाएगा ना, कौन एक महीना के लिए लिया है, कौन दो महीना के लिए लिया है, कौन तीन महीने के लिए लिया है, ऐसे तो दिक्कत हो जाएगा। And this is fair enough. जब तुम बेचा, तुम कंपनी का पूरा प्रॉफिट लेके बेचा। अरे भाई कंपनी डिविडेंड नहीं, dividend is in your mind. There are two kinds of stocks, growth stocks and dividend dividend yielding stocks. Growth stocks में क्या होता है, वो लोग डिविडेंड का परसेंटेज बहुत कम रखते हैं। क्यों? क्योंकि कंपनी is growing, company को अभी लगता है भाई हमको अपना पैसा देने का दरकार नहीं है, मैं और अच्छा कर सकता हूं, मैं अपना पैसा अपने पास रखूंगा, अपने बिजनेस में लगाऊंगा, मैं इसको ग्रो करूंगा। But stocks like ITC, they are dividend yielding because they are having huge pile up of cash. Stocks like Apple, they are having huge pile up of shares. Company might go for buyback. Company buyback का मतलब क्या होता है, कंपनी अपना खुद का शेयर बाय कर रहा है। एक टाइम पे कंपनी को पैसा का दरकार था, तब कंपनी तुमसे पैसा मांगने आया था और कंपनी बोला था आप पैसा दे दीजिए, आप मेरे कंपनी में शेयर होल्डर बन जाए। लेकिन आज हालात बदल गए हैं, कंपनी का जो प्रमोटर है वो ये बोलता है कि नहीं भाई मेरे को मेरा शेयर वापस करो, मुंह मांगा दाम देंगे। बाय मुंह मांगा I mean for example TCS.
टीसीएस कितना से कितना हो गया भाई, साढ़े तीन हजार चल रहा है, हाई है इसका साढ़े चार हजार। टीसीएस का बार बार बायबैक आता है, क्यों? कंपनी इसके पास बहुत पैसा है, कंपनी के पास बहुत पैसा है, कंपनी बार बार बायबैक अनाउंस कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल अभी भाव चल रहा है मान लो तैंतीस सौ, टीसीएस बायबैक अनाउंस करेगा पैंतीस सौ में। इसका मतलब क्या पता है? अरे भाई या तो तुम मार्केट, मार्केट में क्यों बेचेगा, तुम बायबैक में लगाएगा। एक सर्टेन शेयर्स होता है भाई, हम आ, एक लाख शेयर्स खरीदेंगे इतना में, तुम लोग सब बायबैक के लिए अप्लाई करेगा, जिसका सिलेक्ट हो गया सबका कंपनी खरीद लेगा। तो समझ रहे हैं? तो बायबैक का अनाउंसमेंट देखते ही लोग पहले शेयर खरीदता है मार्केट में। मान लो तुम्हारा घर में दस तो डीमैट अकाउंट है, तुम दस में एक एक टीसीएस का शेयर खरीद लिया। अब नियम क्या होता है पता है? मोटा मोटी तुम्हारा एक शेयर तो आएगा ही आएगा बायबैक में, ये होता है हिसाब, समझा? तुम्हारा इन्वेस्टमेंट कितना हुआ, तैंतीस हजार का इन्वेस्टमेंट हुआ, मान लो एक महीना बाद बायबैक है, तैंतीस हजार का तुम्हारा कितना में बिक गया, पैंतीस हजार में। कंपनी तुमसे खरीदेगा कितना में, पैंतीस सौ में। एक महीना में तुम कितना कमाई किया, दो हजार, दो सौ नहीं, दो हजार रुपए का। दस, दस डीमैट है ना, ऐसे लोग कमाता है और ये सच्ची में होता है। अभी जैसे पेटीएम अप्रूव बायबैक साढ़े आठ सौ का भाव में, भाव कितना चल रहा है, साढ़े पांच सौ के आसपास, छह, साढ़े पांच सौ, पांच सौ सत्तर के आसपास चल रहा है, समझा? तो ऐसे होता है। तो डिविडेंड मतलब कम डिविडेंड का मतलब क्या होता है, शॉर्ट में अगर बोले तो कम डिविडेंड का मतलब होता है उसमें जो नेक्स्ट डिविडेंड होगा वो इंक्लूडेड नहीं रहेगा। I mean sorry, ex dividend का मतलब क्या होता है, उसमें जो नेक्स्ट डिविडेंड होगा वो इंक्लूडेड नहीं रहेगा। लिख लो एक बार, <clears throat> एक बार लिख लो, लिखो एक्स डिविडेंड, जो अगला डिविडेंड होगा वो इंक्लूडेड नहीं होगा। कम डिविडेंड मतलब क्या होता है, ऑल फ्यूचर <coughs> एक मिनट, ये देखो, अब ये तुम लोग को शायद दिख रहा होगा, ये ट्वेंटी फिफ्थ मई को डिविडेंड है ना, तो यहां पर जैसे ओपनिंग प्राइस देखो, राइट में देखो तुम लोग को प्राइस दिखेगा,
दो सौ बहत्तर।
ये देखो डिविडेंड ये जो है, अब जैसे यहां पर कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर किया है तो 271 से चीज समझना, यहां पर प्राइस देखो कितना चल रहा है, ये जो प्राइस का जो लेवल है इसमें भाव चल रहा है 272। अब यहां पर देखो सीधा खुला कितना है 266, मोटा मोटी 5 रुपए का डिविडेंड इस दिन कंपनी डिक्लेयर किया था। तो ये वाला जो प्राइस है ये क्या है, कम डिविडेंड 272, और ये वाला जो प्राइस है ये क्या है, एक्स डिविडेंड। मतलब अब इसका मतलब सिंपल है, मतलब बोलने का मतलब ये है कि वो जो 5 रुपए का जो एडजस्टमेंट हुआ है शेयर प्राइस में वो डिविडेंड का हुआ है। पहले कंपनी रिकॉर्ड डेट अनाउंस करता है, फिर कंपनी रिकॉर्ड डेट जब आ जाता है तो लोगों का रिकॉर्ड आ जाता है, फिर उसके बाद कंपनी का जो शेयर ट्रेड होता है वो एक्स डिविडेंड ट्रेड होता है। इसका मतलब क्या है, पेमेंट नहीं हुआ अभी तक। कंपनी 3 डेट मेंशन करता है कि 16 सितंबर को जिसके पास भी मेरा शेयर रहेगा उसको हम 5 रुपए का डिविडेंड देंगे, बट देंगे कब, for example in the month of October November. तो अगर तुम 17 सितंबर को कंपनी का शेयर खरीदता है ये सोच के कि जो 30 अक्टूबर या फिर 15 नवंबर को जो कंपनी का जो डिविडेंड मिलेगा वो तुमको मिलेगा, तो तुम गलत सोच रहे हैं, क्योंकि कंपनी का जो शेयर प्राइस है 17 नवंबर से, I mean sorry 17 सितंबर से, that is ex dividend. 16 सितंबर को it was come dividend, 17 सितंबर को it's ex dividend. मतलब अब कंपनी का जो शेयर प्राइस है उसमें उस डिविडेंड का एडजस्टमेंट हो चुका है। एक्स डिविडेंड का मतलब क्या लिखा है, जो अगला डिविडेंड होगा वो इंक्लूडेड नहीं होगा। कम डिविडेंड मतलब all future dividends are included. हाँ बोल,
सर एक बार वापस से एक्सप्लेन कर सकते हैं? सपोज कोई 16 में लाइक डिविडेंड डिक्लेयर करा एंड कोई 13 में बेच दिया, तो उसको डिविडेंड कैसे मिल रहा है?
16 पे अगर कोई
डिक्लेयर करे कंपनी एंड कोई 13 पे बेच दिया उसका शेयर, तो उसको डिविडेंड कैसे मिल रहा है?
13 में जो बेच रहा है उसका शेयर प्राइस में डिविडेंड है ना, तुम बात समझ, 272 शेयर प्राइस था आईटीसी का, तो वो 272 का लेवल में चल रहा था ना, 13 14, तो 272 का लेवल में जब तुम बेचा तो basically that is what you in your share price that dividend of 5 rupees is there, because that has not yet been adjusted for in the share price. The adjustment is being made on 17th, and on 17th the share price is, so for example if you're purchasing the share on, uh, 10th, when the share price is trading in the levels of 270s and the dividend is of 5 rupees, on 17th if you are selling the share you will be able to sell it roughly 265 level का लेवल का, तो 5 रुपए का डिविडेंड और 265, बात तो बराबर ही हो गया।
अरे डिविडेंड निकल कहां से रहा है? कंपनी का बैलेंस शीट से तो निकल रहा है, ठीक है। अब क्वेश्चन देखना, question number 32। A French investor who is taxed 35% on income has just purchased 500 shares in a small company ex dividend. Ex dividend का मतलब क्या है? जो शेयर प्राइस है उसमें अगला डिविडेंड इंक्लूडेड नहीं है। और कंपनी का शेयर प्राइस का मतलब क्या होता है? It is the present value of all the future dividends. Okay, dividends are paid annually and the next dividend is due in 1 month time. मतलब एक्स डिविडेंड खरीदा है ना, मतलब ये वाला डिविडेंड उसमें होगा कि नहीं होगा? नहीं होगा। जो जस्ट जो नेक्स्ट डिविडेंड होगा वो उसमें, the last dividend was 8 per share and dividends are expected to rise by 4%. मेरा बात समझना, नेक्स्ट डिविडेंड होगा 1 मंथ में, कितने का डिविडेंड होगा? 8 इंटू हाँ 1.04, 1 ईयर 1 मंथ में जो होगा 8 इंटू 1.04 का, ये वाला मेरा में नहीं होगा, ठीक है सर, ये वाला मेरा में नहीं होगा, ये होगा, यहां से चालू होगा ना। अब यहां से हम प्रेजेंट वैल्यू निकालना चालू करेंगे। एक सेकेंड, 8 इंटू 1.04 का स्क्वायर we, एक सेकंड रुको, मैं बता रहा हूं क्यों, क्योंकि मैं बाहर में v to the power 1/12 common ले लेता हूं, नहीं तो बहुत कंबरसम हो जाएगा प्रोसेस, ठीक है ना। और हम लोग को यहां पर बोला है यील्ड हम लोग को टालने का रेट दे दिया 12% और इनकम टैक्स बोल रहा है 35%, तो यहां पर इंटू 0.65 भी कर देंगे। क्यों 0.65 क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जितना भी सारा डिविडेंड मिलेगा उसमें 35% चला जाएगा। अब इसको सॉल्व करिए, प्लस 8 इंटू 1.04 का cube V square plus dot up to infinity, common लीजिए अब इसे, तो 0.65 V to the power 1/12 into 8 into 1.04 का स्क्वायर we, अंदर में क्या बचेगा? 1 plus 1.04 V plus dot up to infinity. तो A by 1 minus R, infinite GP का फॉर्मूला क्या होता है? A by 1 minus R. अब चालू करके इसका सॉल्व करिए, ये एक शेयर का हो गया, इंटू 500 करेंगे तो टोटल आ जाएगा।
हम लोग को एक महीना बाद डिविडेंड मिलने का था, ये वाला क्वेश्चन में हम लोग जो डिविडेंड मिलेगा उस साल उसके एक महीना पहले शेयर खरीदा है, तो वो वाला डिविडेंड
हम्म, नहीं, बट वो एक्स डिविडेंड खरीदा है ना, बात समझो, रिकॉर्ड डेट पहले ही हो गया होगा, रिकॉर्ड डेट पहले हो गया ना, मतलब बुक्स कंपनी के नजर में तुम शेयर होल्डर नहीं हो, उस डिविडेंड के लिए तुम शेयर होल्डर नहीं हो, क्योंकि उसका रिकॉर्ड डेट पहले ही हो गया, तुम्हारा खरीदने के पहले ही हो गया है।
शेयर का प्राइस
मैंने वही तो बोला ना, रिकॉर्ड डेट के मान लो 2 महीना बाद कंपनी पेमेंट करता है और तुम उस बीच में खरीदते हो, तो रिकॉर्ड डेट तो पहले ही हो गया उस डिविडेंड के लिए, तो जो अगला डिविडेंड जो कंपनी देगा वो तुमको नहीं मिलेगा।
में वो वाला ईयर का प्लस जो नेक्स्ट
जो भी नेक्स्ट होगा वो तुम्हारा नहीं होगा, उसके बाद सब तुम्हारा है। सॉल्व करिए इसको, ए बाई वन माइनस आर बारह परसेंट आने का रेट है, सॉल्व करिए। कोई भी कंपनी का रिपोर्ट पढ़ लेना, तुम लोग को समझ में आ जाएगा रिकॉर्ड डेट क्या होता है, डिविडेंड पेमेंट डेट क्या होता है। हाँ बोलो, आंसर कितना आ रहा है? 69 आ रहा है क्या? हाँ यश मित्तल बोलो।
पहले कैसे करेंगे? फर्स्ट मंथ को कंसिडर नहीं करते, फर्स्ट।
एक्स डिविडेंड बोला है ना, एक्स डिविडेंड में जस्ट जो नेक्स्ट डिविडेंड होगा उसको कंसिडर नहीं करेंगे, सिंपल। यही अगर कम डिविडेंड बोल देता तो सारा लेते। कितना आ रहा है आंसर?
Sixty nine point six four six four three.
69.643। फिर बोलता है the yield the investor would expect to obtain if the price was 120। अब इसी को इक्वेट कर दीजिए, और क्या सेम ही तो होगा ना, इक्वेट करना है बस खाली 120 से इक्वेट कर दीजिए, आंसर आ जाएगा।
Eight point seven percent.
अब जैसे इसको हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या बोलेंगे, 120 is equal to 0.65 into 8 into 1.04 का square into V to the power 13 by 12 divided by 1 minus 1.04 V. अब देखिए हम लोग इस पूरा चीज को सिंप्लीफाई कर सकते हैं, है ना? सॉल्व करो इसको, आ जाएगा।
Eight point seven percent.
हम्म, सॉल्व करो।
सर डिविडेंड एनुअली पे हो रहा है ना, तो V to the power one by twelve क्यों कर रहे हैं?
बोला है ना next dividend is after 1 month. आप क्या सारा शेयर फर्स्ट अप्रैल को खरीदोगे? नहीं। क्वेश्चन नंबर 33 क्लास वर्क है, इसके बाद सॉल्व करिए इसको।
तो sixty nine point six four three into five hundred हो जाएगा।
एक ही बात है।
पार्ट टू में तो
हाँ। कितना बचा?
Eight point seven.
पार्ट टू में रिलेशन कैसे आएगा?
आई की जगह वी लिख दो तो
पूरा एग्जैक्ट
अपने को ऊपर प्राइस लगाना था, अब यील्ड निकालना है, तो प्राइस से इक्वेट करना पड़ेगा। प्राइस दिया हुआ है 120, तो इक्वेशन को इक्वेट करके आई निकालना है।
वो ठीक है, वो ठीक है, वो ठीक है।
बाहर वाला बाई वन
ए बाय वन माइनस
साढ़े सात,
One by one minus R होगा।
साढ़े सात।
ए साढ़े सात।
साढ़े चार।
ओ अच्छा अच्छा।
वो तो फॉर्मूला ही नहीं है।
अच्छा तुम साढ़े सात निकाला।
हम लोग को
आते थे पंद्रह मिनट।
ए बाई वन माइनस
हालत खराब हो गया था।
वो बड़ा कैसे one point zero four by one point one two तो छोटा होगा ना वन से। ए बाई वन माइनस are आता है, ए
सेकंड वाले में सर्टिफिकेशन निकालना है।
पता नहीं क्यों तुम एन क्या देगा फिर इन्फिनिटी में एन को डालना पड़ेगा ना
अरे कंपनी बोलता है ना जो सोलह तारीख को जिस दिन से तेरे पास शेयर है ना उसको हम डिविडेंड में पैसा करेगा। तो सोलह तारीख को तेरे पास शेयर नहीं था ना, तो तेरा नाम कंपनी का बुक में आएगा, तो तेरे को आने वाले जो सोलह नवंबर को डिविडेंड मिलेगा वो नहीं मिलेगा, क्योंकि सोलह तारीख को तेरे पास शेयर नहीं था ना, सत्रह तारीख को तेरे पास शेयर है, रिकॉर्ड डेट तो सोलह है।
वो एक्सपायरी नहीं मिला कैसे? वो कोई शेयर खरीदा तो एक साल से उनका शेयर पड़ा है, और उसको दो दिन पहले बेच दिया, डिविडेंड डिविडेंड आने से दो दिन पहले, तो उसको इतना शेयर आया कैसे?
इधर इंटू डालना
तो क्या उसका वो डिविडेंड का वैल्यू होता है ऐड
वो तो ऑलरेडी एडेड है ना तेरे शेयर में।
कैसे ऐड होगा?
तो अरे जैसे तुम जैसे कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती है ना, रिकॉर्ड डेट के दिन शेयर का वैल्यू बढ़ जाता है।
शेयर का तो चेंज होगा तभी तो तुम्हारा ऐड होगा ना, मतलब शेयर चेंज होना चाहिए, चेंज कब होता है? फर्स्ट अप्रैल को होता है।
नहीं नहीं, चेंज होने का नहीं हो तो अपने आप शेयर बढ़ते जाएगा ना। अरे जैसे टू सिक्स, जैसे शेयर बढ़ा टू फिफ्टी,
तो स्पेसिफिक डेट पे बढ़ा होता है ना कंपनी डिविडेंड
हाँ।
तो उससे पहले कोई खरीद के बेच दिया तो मैं उसको प्रॉफिट होगा।
नहीं, अरे उसमें तो डिविडेंड का प्राइस इंक्लूडेड था ना शेयर में।
आर अपना one point zero four into one point वन
अरे इंक्लूड तो कोई स्पेसिफिक डेट में करेगा।
ऐसे थोड़ी नहीं है, मार्केट फोर्सेस से अपने आप इंक्लूड हो जाता है।
ऐसे
ऐसे थोड़ी होता है कि भाई कोई कंपनी पैसा इंजेक्ट करता है। अरे भाई शेयर तो बढ़ते रहेगा ना, अपने आप वो इंक्लूड होते रहेगा।
ओ हाँ हाँ,
फिर जिस दिन रिकॉर्डेड है उस दिन घट जाएगा उतना पैसा। वो थोड़ी पूरा शेयर का वैल्यू तेरे को डिविडेंड में दे देगा, दो तीन रुपए देगा।
वो भी ना देगा।
रेट मंथली मिल रहा है क्या?
हाँ।
Compute the rent compounding and increase by 20% compound every 5 years. इसका मतलब 5 इयर्स का ब्लॉक बनाएंगे क्या?
कैसे कर एटी बाई फाइव और
85 5
एटी इयर्स का है ना,
अच्छा,
और हर पाँच साल में बढ़ रहा है तो एटी बाई फाइव हाँ
16 ब्लॉक्स हो गए फिर। और एक ब्लॉक हो गया तो सिर्फ 4000 में 20% कंपाउंड एवरी 5 इयर्स। 4000 नहीं, 48000 का मल्टीप्लाई करेंगे।
हाँ, फोर इंटू फोर, हाँ सही है, वन टू ट्वेल्व, हाँ सही है। अब मेरा आंसर सही है कि नहीं ये भी देखना पड़ेगा। कितना नंबर है?
ये एट
क्या ये तो नहीं आंसर हो सकता। Calculate price that should be paid by the contract by investor basis, ये गलत है, फॉर श्योर गलत है।
अब तो 0.01 ही
आंसर भी एट सिक्स फाइव निकला, चेक करो ना।
भाई सवा छः हो गया। दीजिए तो बुक ये तो
अरे इतना पीछे नहीं है, चार
भाई चार हजार तो पर महीने है।
थर्टी
सौ में
ठीक है, तो मेरा
ये देखो हमारा सही हो गया, हमारा सही हो गया, शुक्रिया।
थर्टी
तुम्हारा सॉल्यूशन रीड कर लीजिए, ये जितना रीड करेंगे ना उतना आपको सॉल्व करने में आसानी होगा। सर का अभी भी नहीं कर पाएंगे, उसके लिए सर का नोट्स रीड करना पड़ेगा। समरी नोट्स रीड करिएगा ना, बड़ा जादुई चीज है, मैं पढ़ा नहीं अलग बात है। अरे उसके अंदर थ्योरी बड़ा पड़ा है, तो सब मिल ही नहीं रहा है। अच्छा समरी नोट में उसमें तो थ्योरी पड़ा हुआ है। अच्छा थ्योरी है।
उस सब में मदद मिलेगा कमेंट वाला जो
नहीं नहीं, वो उसी के अंदर फॉर्मूला भी थोड़ा सा है। सेकंड चैप्टर जो आप देखेंगे ना असेंबली का, उसी से थोड़ा बहुत नंबर्स है, फॉर्मूला वगैरह सब। फॉर्मूला का कैलकुलेशन तो ना देखो भाई, पागल हो जाएंगे।
अच्छा हो गया।
भैया का पीडीएफ स्टोर कर देना, भैया का पीडीएफ मेरे को मेल कर दो। हाँ,
ये समझ नहीं आया,
Next is question number 33.
The rent for the next 5 years of an 80-year property contract is set at 4,000 per month. Thereafter, the rent will increase by 20% compound every 5 years. हर 5 साल में 20% से रेंट रिवाइज होगा। Calculate the price that should be paid for the contract by an investor who wishes to achieve a yield of 7%. 4000 per month करके रेंट है, तो कुछ नहीं बोला है तो अरियर्स मानेंगे। तो पहला क्या हो जाएगा बताना?
Forty eight A five twelve.
48,000 A five twelve plus
Forty eight.
48,000 into 1.2 V to the power 5 A five plus dot dot.
A five.
80 साल में 5 से डिवाइड करेंगे तो 16 ब्लॉक बनेगा। 48,000 into 1.2 to the power 15 V to the power 75 A five twelve.
Forty
अब कॉमन लीजिए 48,000 ए फाइव ट्वेल्व, बारह परसेंट का टेबल बुक में चले जाइए। 1 plus 1.2 V to the power 5 1.2 square V to the power, sorry ऐसा नहीं करते हैं, 1.2 V to the power 5 का square dot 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 1.2 V to the power 5 whole to the power 15। और ये मेरा क्या हो जाएगा जीपी। सॉल्व करिए, 12% बोला है,
सर सात परसेंट
हाँ 7% है, सॉरी 7% है, 7% के टेबल में चले जाओ, भूल से 12% बोल दिया, 7% के टेबल में जाना है।
सात।
ये बार कंपाउंड हो रहा है
I am really sorry, 33 में तुम लोग को बोला था 7%।
हाँ
क्वेश्चन नंबर 34 क्लास वर्क है इसके बाद में। सॉल्व करो, रुको मत, सॉल्व करो।
ये तेरा one one point two one point two by ये देखो one point zero seven to the power five ये तेरा कम आ रहा है।
सात परसेंट
ये वन वन माइनस होगा वन नहीं आएगा।
एक ही बात पढ़ कोई सेम नहीं आएगा। सेम आएगा।
होना चाहिए।
नहीं आएगा।
भाई नीचे भी माइनस दे रहा है ना।
ये तो बड़ी मिस्टेक। अच्छा हाँ, तो मैं इतना क्यों दिमाग लगाता था हमेशा। अच्छा तो इसके बाद क्या करने वाले ट्वेंटी फोर
कोई बात नहीं, हम भी, हम भी आधा दिन, हम भी कुछ दिन पहले ही ऑब्जर्व किया।
इसके लिए इंटेलेक्ट चाहिए, मेरे पास है ही है।
क्या बात कर रहे हो, दो दो पेपर एक साथ।
और तू पास थोड़ी किया, दे ही रहा हूँ।
महीने का पास
तुम करा देगा, करा देगा तुमको, तेरे घर आके एग्जाम दे देना CM1 का।
CM1 मेरे घर आके भाई क्या हो गया? ओ शिट, सब तरीके तेरे से गलती किया। हाँ वो चीटिंग करके कोई भी दे सकते हैं।
वो होता ही है, लेकिन अगर दो जन का सेम गलती हो गया ना, दोनों का फेल हो जाएगा।
हाँ
इसलिए दो जन को साथ बैठना एग्जाम नहीं देना चाहिए। लेकिन हाँ, अगर एक एग्जाम दे रहा है, एक, एक एग्जाम नहीं दे रहा है, वो हो सकता है।
नहीं भाई, मेरे को भी इस साल CM1 देना है,
हाँ
मेरे को इस साल CM1 देना है।
हाँ तो दे दो।
लेकिन तुम बोले ना दो एक साथ बात
अरे तो तुम किसी और को बिठा सकते हो ना उसका।
नहीं उसका ये आंसर है क्या?
हाँ बस वो गद्दार ना हो, क्योंकि मैं पिछली बार जिसके साथ बैठा था उसका दोस्त वो बैठा भी नहीं था मेरे साथ, गद्दार ही था, पूरा ही गद्दार था।
अरे यार आंसर देखो
वो निकाल चुका था क्या CM1?
हाँ मेरे को मेरे को बोलता भाई मेरे को समझ में नहीं आ रहा, मैं कहा भाई निकल।
हम लोग आंसर करेंगे। अरे यार देखो तो सही पीछे।
घर में घुस गया साले। कल तो कल आया था वो टीम टोटल एग्रीगेट में
थर्टी थ्री।
कौन सा फॉर्मूलेशन है?
थर्टी फोर
क्या एट फोर है?
कॉमन रेशियो
ई बाबा।
ये क्या
देता है यार टेबल कुछ भी देता है।
Provided
अब टेबल में कुछ
मतलब वन टू नाइन जीरो जीरो
अच्छा 7.25 परसेंटेज है तो पाँच रुपये एक्टिवेट कर देंगे यार।
अरे लेकिन नहीं टेबल को यूज नहीं कर पाएगा ना।
हम लोग का फिर भी क्लोज है जीरो जीरो एटी फोर है तुम लोग।
तीन हजार पाँच सौ seven point two five percent five.
वो ठीक है लेकिन थोड़ा दुख होता है, वो दुख होता है।
तो हम लोग का क्लोज है फिर भी।
अबे ये नहीं है, इसके बाद टेबल लंबा देगा ना तब तुमको पता चलेगा।
भाई ये कुछ तो दिया ना, एक पाँच नौ है।
टू फाइव है ना,
फोर टू फाइव सिक्स है ना, भगवान आ गया
क्या फाइव क्या है ये ना।
भाई। ऐसा पूछे ना, हाँ ऐसा पूछे तो हम CM1 पास है।
फिर मैंने पास कर लिया होता।
Interest currently cost thirty. ये क्या पोस्टर्स कौन से है क्या इसमें?
अरे भाई तुमको इतना भूख लगा है। देखो भी दिख रहा है क्लोजेस्ट का एग्रीगेट कॉस्ट है।
30 each and at 30 at the price of 2.5% over the next 5 years. ठीक है, अच्छा बात है।
Calculate the number of toasters could be bought now
अबे तो पिछली बार का ही छापा हुआ है, 32 का छापा हुआ है।
with the initial investment and with the proceeds and then वापिस हो जाएगा।
The toaster that could be bought now with the initial investment and with the proceeds.
proceeds and अच्छा तीन हजार रुपए से कितना टोस्टर अभी खरीद सकते हैं, फिर बाद में।
हाँ,
बस और मत पूछना अभी बीच में नहीं आने
तेरा 30 at the end of the
बचपन तीन हजार डिवाइडेड बाई तीस।
ये तो ज्यादा बोल दिया, ये तो ज्यादा बोल दिया।
अबे तीन हजार डिवाइडेड बाई तीस क्या तो डाउट हो रहा है, हम सही कर
थर्टी
ये आंसर।
हम बोल रहा सौ टोस्टर एक सौ पच्चीस टोस्टर।
मेरा आ रहा है वन टू नाइन
कैसे किया थर्टी
अबे तीन हजार डिवाइडेड बाई तीस नंबर ऑफ टोस्टर कैसे निकालेगा?
हाँ नाउ ना, नाउ एंड द एंड एक मिनट रुक जा, किधर गया, गायब हो गया।
अब नाउ के लिए क्या करेगा?
हाँ पीछे zero zero zero.
Now with the initial investment and with the proceeds at the end of the 5 years. अच्छा हाँ हाँ सही बात है।
भाई ये तो बचपन में कहा था, मत बोलना ज्यादा।
तो ऐसा लगता है ऐसे दे दिया। अब सर देंगे ना इसके बाद सर बदला लेंगे।
बस ये क्या
हम लोग यहाँ पाँच जनता आ रहे हैं।
तुमको खुशी कैसे मिल रही सर को, इस बात की प्रॉब्लम है बस।
सर हो गई।
ये सब पूछेगा तो
हाँ तो यहाँ सबका
कौन सा? हाँ वो हाँ तो वही है ना। हाँ।
एक बात बताओ,
टोस्टर जितने ब्रेड टोस्ट
अरे नहीं ये चेक किया मैंने।
ढाई परसेंट अच्छा हाँ ठीक है, ये आधा और खरीद सकता है, आधा और खरीद सकता है।
क्या था हाँ लिख दे।
वन ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर to था, आधा और खरीद, पॉइंट फोर और खरीद सकता है। खाना बेच कमेंट होना क्या कमेंट कर रहे हो?
क्या है ये भी नॉर्मल नॉर्मल वन पॉइंट फाइव टू फाइव
लिखा था कमेंट बहुत बड़ा पीछे भी
क्या नॉनसेंस है ये।
नहीं लिखा होगा,
लिखा है।
वन ऐसे कर लेते हैं, ऐसे ऐसे करना है नॉर्मल एक ही
नहीं लिखा होगा।
बाप रे।
निकालना है। वन पॉइंट हाँ one point two seven two five two five.
सही बात है, अच्छा बात है भाई। ऐसे इन्वेस्टमेंट मेरे को भी करना है।
भाई ऐसा
पाँच साल में पैसा कितना ग्रो होने वाला है। और वही अगर टीसीएस में लगाता तो अरे क्या बोला टीसीएस नहीं बोला, आई आई I T C में लगाते थे कितना कम दिया डिविडेंड, सात बार का डिविडेंड साल।
भाई पैसा
इसके बाद
हम तो डाउट हो गया दोबारा।
इसके बाद सब देख लेना, तू बैठा रह जाएगा।
अरे normal the time value of money वाला कंसेप्ट।
अभी देखो खुशी की लहर, क्लास में खुशी की लहर दौड़ रही है, सब लोग हंस रहे हैं सबके ऊपर।
एवी
इसके बाद सब हंसेगा सबके ऊपर। विश्वास है मेरे को सर के ऊपर।
भाई तीन बार आंसर चेक किया, बीच में नहीं हुआ। अभी सेकंड वाला पढ़ो और मजेदार है।
तीस तो कर लीजिए, थर्टी फाइव तो कर लीजिए। कीजिए कीजिए।
कमेंट ऑन भाई कमेंट
फोर टू फाइव सेवन।
पीछे पढ़ ले।
वो सर आके ज्ञान देंगे।
34 देखना।
वो इसमें तो
ऐ चुप रहो। Pensioner has just invested 3000 in a government savings account that guarantees to provide a rate of return of 7.25% per annum over the next 5 years. Calculate the accumulated amount in the account at the end of 5 years. तो कैसे निकालेंगे? 3000 into 1.0725 to the power 5. कितना आ रहा है? Four three
Four three four two five seven
आपका सब लोग मिलेगा।
four two five seven point.
zero four
Toasters currently cost 30 each and are expected to increase in price by 2 point, नहीं वो 2.5 नहीं होगा, 25% होगा वो, ठीक है।
five percent.
नहीं एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, 2.5 ही है, ठीक है।
Two point five से टू पॉइंट फाइव से
टोस्टर्स करेंटली कॉस्ट, तो आज का टोस्टर का दाम कितना है?
तीस
30 रुपया नहीं है वो, पाउंड है गरीब, ठीक है ना। And are expected to increase in price by 2.5% per annum over the next 5 years. So time 5 पे क्या हो जाएगा? 30 into 1.025 to the power 5, कितना आ रहा है बताओ? 33.94। Calculate the number of toasters that could be bought now with the initial investment. So the initial investment is 3000. So the number of toasters is 100. And here the investment is 425 point
four two five seven seven zero four.
And with the proceeds at the end of the 5 years. So 4257 divided by 33.94 is coming close to 125.
125,000.
So basically जहां पर पहले हम 5 साल पहले 100 टोस्टर खरीद पाते थे, आज के दिन पे हम कितना खरीद पा रहे हैं? 125। ठीक है, ये कैलकुलेशन देख लीजिए। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 35,
कमेंट
हाँ कमेंट, क्या कमेंट करें? बोले तो पहले 100 टोस्टर खरीद पाते थे, अभी 125, यही कमेंट है।
Like, share, subscribe.
हाँ, question number 35, for an investment of 100 at time 0 an investor receive 120 at time 1। ए 0 पे 100 है, टाइम 1 पे कितना मिलेगा?
एक सौ बीस, बीस परसेंट,
कितना परसेंट रिटर्न हुआ? Calculate the real rate of return on this transaction if inflation is 5% for the first 9 months of the year. पहला 9 महीना में कितना बोलता है?
पाँच परसेंट, पाँच परसेंट,
5%, और फिर उसके बाद में 3%।
तीन percent,
Real rate of return निकालने बोला है ना, एक फॉर्मूला लिखो, 1 plus I by 1 plus J is 1 plus I dash. लिखो यहां पर I is equal to money rate, J is equal to rate of inflation and I dash is equal to real rate of return. So यहां पर मेरा जो मनी रेट है वो क्या आ रहा है? 20% का आ रहा है। अब हम लोग को इन्फ्लेशन का रेट एक निकालना पड़ेगा, कंसोलिडेटेड रेट निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे ध्यान देना। हम लोग यहां पर ऐसा कर सकते हैं, 1.05, ध्यान देना, 1.05 to the power nine by twelve, 1.03 to the power कितना आ रहा है पहले ये बताइए,
three by twelve, one point zero four four nine,
1.0449। इसका मतलब क्या है? This is 1 plus J, तो यहां से जे निकालिए कितना आ रहा है, 4.49%। मनी रेट 20% है, तो इक्वेशन क्या बनाएंगे हम लोग, इक्वेशन हम लोग बनाएंगे 1 plus I by 1.0449 is what, 1 plus I dash. Real rate का मतलब क्या होता है, इन्फ्लेशन हटाने के बाद क्या हो रहा है, इन्फ्लेशन हटाने के बाद जो होगा वो रियल रेट होगा, इन्फ्लेशन कंसिडर करके जो होगा वो मनी रेट होगा। मनी रेट का मतलब क्या होता है, हाथ में जो मिल रहा है। रियल रेट का मतलब क्या होता है, इन्फ्लेशन को कंसिडर करने के बाद कितना मिल रहा है। रियल रेट का मतलब होता है परचेजिंग पावर। जैसे पहले के वाले सब में क्या देखे, अगर पहले मेरा परचेजिंग पावर था 100 टोस्टर का, अब मेरा परचेजिंग पावर है 125, तो ओवर the last 5 years मेरा परचेजिंग पावर बढ़ा है कि घटा है? बढ़ा है। <clears throat> Solve कर लीजिए इसको, कितना आ रहा है बताइए। I dash zero point one four one four eight four, zero point यही आ रहा है क्या? चेक कर लो तो यही आ रहा है। अरे हाँ तो ना। चलो question number 36, 10 year ago a saver invested 5000 investment fund operated by insurance company. 10 साल पहले की बात है, मतलब 0 से 10 कितना इन्वेस्टमेंट किया है? 5000। Over this period the rate of return earned by the fund has average 12%. If prices have increased by 80%, calculate the average annual real rate of interest. बहुत सिंपल है, मेरा बात ध्यान सुनो, ये 5000 का मेरे को दरकार ही नहीं है, 5000 का मेरे को दरकार ही नहीं है। 10 साल का पीरियड है, 10 साल में मनी रेट क्या हो जाएगा? 1.12 टू the power 10। Inflation बोलता है लास्ट 10 साल में 80% से बढ़ गया है, तो इन्फ्लेशन का फैक्टर क्या बनाएंगे 10 साल का? 1.8। एंड 10 साल का रियल रेट का फैक्टर क्या बनेगा? 1 plus I dash to the power 10। यहां से I dash solve कर लीजिए। मनी रेट हम लोग को दिया है 12%, 10 साल में क्या हो जाएगा? 1.12 टू the power 10। बोल रहा है लास्ट 10 साल में इन्फ्लेशन 80% से बढ़ गया है, जो पहले 1 रुपए का मिलता था आज 1 रुपए 80 पैसा का मिल रहा है, और ये जो मेरा बना है ये 10 साल का बना है, तो इसलिए 1 plus I dash to the power 10। Solve करिए यहां से I dash, यहां तक पहले कर लीजिए, सॉल्व करो।
आइडिया शुरू करो।
ये ये सही है।
कितना आ गया? फाइव फाइव नेक्स्ट कौन सा
बहुत गलत
भाई मेरा तो साढ़े नौ बजे Tution है CS1 का, बीच में मेरे को इधर ही बैठना है।
कौन बोला?
मेरा घर से एक घंटे का रास्ता है, जाऊंगा तो एक घंटे दो घंटा घर में रह क्या फायदा है,
डस्टबिन है भाई सामने डस्टबिन।
सौ रुपये और बर्बाद हो जाएगा।
अरे सर ने दो रुपये बना दिए तो भाई गजब मार्केटिंग करते हैं सर।
देखो देखो इंस्टाग्राम का, ये यूट्यूब का
भाई अलग ही मार्केटिंग चल रहा है सर का।
स्कैम करिए, हमारी साइट पे जाइए, लाइक भी कर लीजिएगा। जो लाइक नहीं किया वो नालायक।
मेंबरशिप
हाँ अभी तो
पेमेंट कितना किया?
हम्म
पेमेंट कितना किया?
बीस हजार। लिया
ट्राई कर दिया, आ गया पेमेंट करना पड़ेगा।
भाई देखो तो इस साल देना पड़ेगा ना CS1, जब भी लोग सब सबसे Best उन लोग का है जो ये लास्ट पेपर में दिया था ना, पहला पेपर अपना उन लोगों का सबसे Best है। मैं भी दिया था लेकिन वो लोग पास हो गए तो उन लोग का Best है, वो लोग का वसूल हो गया ना।
क्यों?
अभिषेक अभिषेक कैसे करेंगे?
वो लोग एक पेपर का नहीं लगता है, ये फायदा उन लोग का वसूल ही हो गया।
तेरा भी वसूल देगा मत ले इस साल की मेंबरशिप।
ले लिया ले।
मत पूछ, मत
वो ले लिया।
ले लिया।
हाँ तो दो दे रहा है इसलिए वसूल नहीं हो रहा है।
मेरा तो हो ही रहा है, मैं चार पेपर दे रहा हूँ इस बार।
कुछ
इस बार चार पेपर
मेरा तो एक एक पाई पाई पैसा वसूल हो रहा है।
कैसे चार पेपर? कौन कौन से चार पेपर दे रहे हो?
हाँ इस साल में दो टर्म का हुआ, दो सेमेस्टर का हुआ।
कौन से चार पेपर? अच्छा साल का बोला।
साल का होगा।
दो टर्म के चार देगा।
तो इसी साल के अकॉर्डिंग तो दिया है ना।
आने के बाद कौन
नहीं हम तो अभी देगा
तो CM1 देगा और कोई पेपर देगा नहीं देगा। देखो नेक्स्ट समय तुम CS1 देगा, उसी के बाद उसी दिन दिया है ना।
CS1 हो गया है, CS1 कौन देगा वापस?
CS1 हो गया।
हाँ।
अच्छा तेरे नेक्स्ट पेपर फिर भी तेरे को देना ही पड़ता।
हाँ मेरे को तो देना ही पड़ता है, एक ही तो पेपर फ्री है।
अगर हाँ मान ले तुमको CS1 नहीं दिया होता
लाओ फिर हम बाहर
वन प्लस आई
तब भी तेरे को देना पड़ता।
नहीं
क्योंकि तुम अभी दे देगा, ये अप्रैल वाला में दे देगा तुम, और सितंबर वाला में तुम्हें देना पड़ेगा ना, तब तक टाइम निकल जाएगा, तुम नहीं दे पाएगा फिर। तो राउंड तो बचाना पड़ेगा ना। अब जो नहीं दिया है महान व्यक्ति, वो उसको डिजर्व अच्छे से सुनेंगे।
इन्फ्लेशन रेट दिया ना, इन्फ्लेशन रेट कितना है?
मेंबरशिप मान लीजिए कि अब कोई अप्रैल में दे रहा है अपना तो फिर सितंबर वाला टाइम तो वो दे नहीं पाएगा ना बिना मेंबरशिप के, और टाइम तब तक निकल जाएगा मेंबरशिप लेने का।
छः छः
घर तक बैठे रहो महीना, मम्मी से झाड़ खा, सर से झाड़ खा, सबसे झाड़ खा।
पावर
आई आई का वैल्यू निकालना है। आई आई का मेंबरशिप
जो रास्ता जाना नहीं वो रास्ता
सही बात है, अब ये हो गया ना। सर को बोल दीजिए आपका प्रॉब्लम होता है, आपका मुंडी देखे तो लगता है आपको बहुत प्रॉब्लम होता है। और आप हाँ बोले भी हो, आप झूठ बोल नहीं सकते, आप मुकर नहीं सकते आप। आपका होता है बहुत ज्यादा। हाँ, हाँ,
भाई भूख लगा था, ये नहीं खाया था,
कुछ नहीं और यहाँ पे
बाहर जाके खा के आया।
अरे अरे इधर से लाओ।
हाँ वही।
हम
लोग का तो एक पैकेट में हो ही जाएगा।
एक पैकेट कौन खाएगा?
हम लोग का, हम लोग दोनों का, तीनों का।
ये लोग बोले सर को।
तो क्या बताना
क्या?
अच्छा दो दो तो ले ले।
लेगा क्या?
अब तुम डरा दिया।
हाँ, सही बात है, बिस्किट खिला दिया सर।
ये कीमत था आठ नहीं गिराएगा तो सात पंद्रह करके हो जाएगा। भाई आज साढ़े नौ बजे तक सब नहीं बिठा रखे होते ना, साढ़े नौ बजे भी नहीं।
अब आठ बजे तक बैठाएँगे क्या आज?
हाँ?
आठ बजे तक बैठाएँगे।
आठ। साढ़े आठ बिस्किट खाया भाई, एक घंटा पक्का।
हाँ तो शराब भी दे दो।
36 का आंसर कितना आ रहा है? 5.61।
हाँ।
हम नहीं खाएँगे, मेरे को भूख प्यास सिर्फ पैसे का और किसी चीज का नहीं है। दारू, हुक्का, सिगरेट, बीड़ी ये सब का नशा करते ही नहीं है। नशा उसी चीज का है जिसका जिंदगी भर नशा नहीं उतरेगा। रात को पिया सुबह उतर गया, ऐसा चीज करते ही नहीं है। अयासी नहीं करते। चलो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट। 37 कराएँ हम, तो हम 37 जाए, क्यों जाएँ? अजीब है, 36 तक कराएँ तो बोलते 37 में जाइए। व्हाट, हम बोले थे 37 करने,
सर तभी ट्राई कर नहीं हो रहा इसलिए।
पहले कॉन्सेप्ट फिर 37, 30, 39।
फिर उसके आगे का सब।
चलो आओ, अब देखो एक 3 साल का बॉन्ड है, माइनस हंड्रेड, आठ आठ, एक सौ आठ। अब यहां पर हम लोग लिखेंगे इंडेक्स। जो इंडेक्स में बात कर रहा था ना कि गवर्नमेंट हम लोग का जो परचेज प्राइस है इसको एक सर्टेन, अ, रेशियो से इन्फ्लेट करेगा, that is the consumer price index, कि भाई किस हिसाब से चीजें महँगी हो रही है। So for example if 0 is the base year, चीज समझना ठीक है, एक ही बार समझाएँगे, चीज को अच्छे से समझो। इंडेक्स जो है, जैसे यहां पर मैंने दिया है टाइम 0 का मान लो इंडेक्स इज 150, यहां पर 156, 166 एंड 175। अब बात समझना मनी कैश फ्लो क्या होता है। मनी कैश फ्लो वो चीज होता है जो मेरे को हाथ में मिलता है। 100 रुपया चला गया, 8 8 108 आया, so these are the money cash flows. अब हम लोग को सबसे पहले निकालना पड़ेगा रियल कैश फ्लोज। कभी भी अगर हम लोग रियल कैश फ्लो निकालेंगे, will take into consideration the inflation part, and by inflation I mean this index part. So what happens is, जब आपने बॉन्ड परचेज किया उस समय का इंडेक्स क्या है 150। इसका मतलब क्या है, जो सामान 150 में मिलेगा टाइम 0 में, वही सामान टाइम 1 पे 156 का मिलेगा, टाइम 2 पे 166 का मिलेगा एंड टाइम 3 पे 175 का मिलेगा। ठीक है, तो now my target, whenever I am talking about real, लिख लेना, लिखो इसको, कॉपी करो, whenever I am talking about real cash flow, Bringing all cash flows to time zero index. तो टाइम जीरो इंडेक्स में कैसे निकालेंगे, ध्यान देना। टाइम वन का 156, टाइम वन का 156, टाइम जीरो का कितना? मैंने ऐसा बोल सकते हैं कि जो सामान टाइम वन पे 156 का मिलेगा वही सामान टाइम जीरो पे 150 का मिल रहा था। तो यहां का एक रुपये यहां का कितना हो जाएगा 150 बाय, यहां का आठ रुपया टाइम जीरो का कितना हो जाएगा
One fifty six. One eight into one fifty.
बोलो,
बारह सौ बाई
150 बाय 156 इंटू।
eight.
Similarly अगर हम लोग टू का करेंगे तो कैसे करेंगे
One fifty.
बोलो,
One fifty six by one six.
150 by 166 into eight. फिर अगर हम लोग थ्री का करेंगे तो कैसे करेंगे,
One fifty by one
150 by 175 into 108, coupon and capital payment दोनों का। तो इस तरीके से क्या निकल जाएगा मेरा, ये तीनों को अगर हम लोग देखेंगे तो मेरा क्या निकल जाएगा, रियल कैश फ्लो। निकालो और बताओ कितना कितना आ रहा है। हाँ, रियल कैश फ्लो का मतलब ही होता है bringing all the cash flows to time zero index. इसको और अगर गहराई में समझना है तो अगर इन्फ्लेशन नहीं होता तो कितना मिलता, तो अब निकालो।
So one zero seven point four
वंशिका कोई डाउट लेंगे थोड़ा टाइम बाद। तो पहला वाला कितना आ रहा है बताइए,
Seven point nine
7.6923। दूसरा वाला कितना आ रहा है 7.22, और तीसरा वाला कितना आ रहा है 92.57। पहले ये चेक कर लीजिए। अब मेरे को बोलेगा रियल यील्ड निकालो, तो रियल यील्ड के लिए रियल कैश फ्लो चाहिए। मैंने दिया कितना है 100, बदले में मेरे को रियल कैश फ्लो क्या क्या मिल रहा है 7.69 V plus 7.22 V square plus 92.57 V का क्यूब। इसको सॉल्व करके बताइए मेरा आई कितना आ रहा है। Basically this is not I, this is I dash. Solve करके बताइए कितना आ रहा है।
फटाफट से बताइए कितना आ रहा है।
Zero point zero two five
कल पेपर ए और पेपर बी दोनों का क्लास है। लास्ट क्लास जो Excel में हुआ था उसके आगे करेंगे, ठीक है। तो कल पहले पेपर ए होगा, उसके बाद पेपर बी होगा, ठीक है। कल कंपाइलर लेके आना, कल हम लोग बॉन्ड्स का सम्स करेंगे, कल और परसों बॉन्ड्स का सम्स करेंगे। मेरा बात ध्यान सुनो, कल पहले ए फिर बी, परसों को पहले बी फिर ए, ठीक है। इसका रीजन क्या है, परसों को क्लास टन सकता है, ठीक है।
zero point
2.63 आ रहा है क्या, चेक करो तो एक बार।
zero point मतलब टू पॉइंट फाइव तक छोड़ दिया, उसके बाद इंटरपोलेट नहीं किया।
Zero point two six two seven.
2.0.26, तेरा गलत है, बोल,
ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू सिक्स सही तो है।
तेरे को बोल रहे, बोल। हाँ तू, हाँ
Two point six percent.
टू पॉइंट सिक्स टू।
2.62% is the correct answer. Question number 38 में आइए
मैं गलत बोल दिया था, जीरो पॉइंट जीरो टू सिक्स था।
बाबू, मैं देखना नहीं मेरे को।
सर देख लीजिए। तो सर ऐसे थोड़ी ना बदल दूंगा एक बार में तरतरी।
चंद भर में जिंदगी बदल जाएगी, हालात बदल जाएगी, जज्बात बदल जाएंगे, इरादा बदल जाएगा।
सर लेकिन उम्र तो सही ना, तो हिंदी निकले।
क्वेश्चन नंबर 38 में आइए। क्वेश्चन नंबर 38 के लिए पहले नोट्स लिखिए। अब से 15 मिनट जो बच्चा नहीं सुना वो बच्चा फेल है, सुन लेना, ध्यान से सुन लेना,
अरे बाप रे।
ऐसा श्राप देते हैं।
It's a reality check, ठीक है ना। सुनो मेरा बात सुनना। जैसे मान लो there are two kinds of things, one is customized, the other is standardized. Customize मतलब तुम रेमंड्स में गया, तुम्हारा तोन, जैसे मेरा देखो, मेरा तोन निकला हुआ है, हाइट शॉर्ट है, रंग काला है, ठीक है, तो ये मेरा स्पेसिफिक्स है।
तो वो लोग बोलते हैं सर आप ये पहनेंगे ना बहुत सुंदर लगेंगे इसमें, जबकि लगते नहीं है, फिर भी वो लोग बोलता है वैसा। तो इसको बोलते हैं कस्टमाइज टेलरिंग। अब जैसे क्या है, ये जो इंडेक्स जो अभी हम लोग देखे ऊपर में, ये सब स्टैंडर्डाइज निकलता है। स्टैंडर्डाइज मतलब क्या होता है, साल साल का निकलता होगा या फिर आधे आधे साल का निकलता होगा। तुम रो रहे ओ, अभी तो बाकी है, थोड़ा प्यार हुआ थोड़ा बाकी है अभी तो। सुनो, तो स्टैंडर्डाइज का मतलब क्या होता है, वो साल साल का निकलता है मान लो, ठीक है। अब जैसे मान लो तुमको बॉन्ड इशू करना है, इंडेक्स लिंक बॉन्ड का मतलब क्या होता है, जो इशूअर होता है वो कसम खाता है कि जितना भी सारा इन्फ्लेशन का कवर होगा वो हम आपको देंगे। By inflation cover I mean, for example कोई साल इन्फ्लेशन 15% का होता है, सो बेसिकली आपका जो मनी कैश फ्लो वो होगा उसको भी वो 15% से इन्फ्लेट करके देगा। ये वो कसम खाता है। लिखो नोट्स में लिखना ILB which is index link bond, objective क्या है इसको स्टडी करने का, इशूअर। इशूअर मतलब कौन होता है, जिसको पैसा चाहिए, जो बॉन्ड इशू करता है। इशूअर कसम खाता है, sir I am from convent, please still write. Issuer कसम खाता है कि इन्फ्लेशन का पूरा कवर देंगे। इशूअर क्या कसम खाता है कि इन्फ्लेशन का पूरा कवर देंगे, ये इसका ऑब्जेक्टिव है। फ्लो सुन लेना, फ्लो सुन लेना, एमसीएफ फिर आरसीएफ फिर रियल यील्ड। फ्लो यही है, MCF RCF real yield. Index link bond का फ्लो यही है, एमसीएफ आरसीएफ रियल यील्ड। कुछ भी दिया रहेगा सबसे पहले अपने आप से यही क्वेश्चन करना है, is MCF given? If the answer is no then we will calculate MCF. अभी जस्ट मैंने क्या बोला कि जब भी हम लोग को मनी कैश फ्लो निकालना होगा हम लोग इन्फ्लेशन चढ़ाएंगे, मेरे को हाथ में कितना मिल रहा है ये सोचना है। मनी कैश फ्लो का मतलब क्या हो रहा है, देखो यहां पर लिखो, हाथ में कितना मिल रहा है, इन्फ्लेशन चढ़ेगा। लिखो नोट्स लिखो, सब सब क्या ना काम आएगा, इन्फ्लेशन चढ़ेगा, ठीक है। एक और चीज लिख लेना, अच्छा ये लिखना एक बार लिखवा रहे हैं, इसके बाद में एक बार टाइम लैग लिख लो, टाइम लैग लिख लो और फिर सुनो। मैंने जैसे वो जो रेमंड्स का जो एग्जांपल लिया था वो बहुत ही वेग एग्जांपल था, बैठा नहीं ठीक से, बट स्टिल मैंने बोल दिया। अब स्टैंडर्डाइज का मतलब क्या होता है, साल साल, जैसे मान लो हर थर्टी फर्स्ट मार्च को एक इंडेक्स निकलता है फॉर एग्जांपल, तो ऐसा तो जरूरी नहीं है कि जितना भी सारा कॉर्पोरेट है वो लोग सब फर्स्ट अप्रैल को ही बॉन्ड इशू करेगा, ताकि थर्टी फर्स्ट मार्च को इंडेक्स निकलेगा उसके हिसाब से हम लोग इन्फ्लेट करके पेमेंट देंगे। वो लोग तो कोई भी टाइम पे करता है जब वो लोग को रिक्वायरमेंट होता है, जब पैसा का रिक्वायरमेंट होगा तब वो लोग बॉन्ड इशू करेगा। कंपनी को पैसा लेना है, पब्लिक से लेगा और बदले में ब्याज देगा। और यहां पर इंडेक्स लिंक बॉन्ड में क्या बोलता है कि सर हम आपको इन्फ्लेशन का भी कवर देंगे। <clears throat> टाइम लैग का मतलब क्या होता है, तुम जब पेमेंट कर रहे हैं, यू आर द इशूअर, तुम जब पेमेंट कर रहे हैं क्या तुम्हारे पास में उस टाइम का इंडेक्स है? चीज समझना। फॉर एग्जाम्पल <clears throat> यहां पर जैसे मान लो इंडेक्स हो गया 100, 110, 120, तुम इशू डेट वाले दिन कसम खाया था, इशू डेट यहां पर तुम कसम खाया था कि हम 4% का आपको कूपन देंगे और इसको हम लोग इंडेक्स करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू इन्फ्लेशन, ठीक है। 100, 110, 120 और 125 मान लो, ये हो गया तुम्हारा 0, 1, 2 और 3, ठीक है। तो पहला कूपन तुम कब देगा, 1 पे देगा, कितने का देगा, 4 का नहीं देगा, तुम इसको इन्फ्लेट करेगा क्योंकि इन्फ्लेशन 10% से बढ़ गया है, तुम कैसे निकालेगा, 110 बाय 100 इंटू 4, यहां पर कितने का देगा, 120 बाय 100 इंटू, नीचे में बार बार 100 100 क्यों आ रहा है, कसम खाने वाला डेट, किस दिन कसम खाया था, जिस दिन इंडेक्स 100 था तुम उस दिन कसम खाया था कि आज के इंडेक्स के हिसाब से जितना भी इंडेक्स बढ़ेगा हम आपको उतना इन्फ्लेट करके देंगे। सो टाइम 3 पे क्या हो जाएगा, 125 बाय 100 इंटू 4, 104 जो भी, 104 पहले कूपन का कर लेते हैं, कैपिटल होगा तो 104 हो जाएगा, ठीक है। टाइम लैग क्यों आता है, क्योंकि तुम जिस दिन कसम खाया, अब जैसे मान लो तुम्हारा पेमेंट का जो, ठीक है, ये इन्फ्लेशन का एफ हट गया था, वही हम सोच रहे थे, ठीक है। तुम्हारा जो पेमेंट डेट है, पेमेंट डेट पे क्या तुम्हारे पास इंडेक्स है? अगर पेमेंट डेट पे तुम्हारे पास इंडेक्स नहीं है तब आएगा concept of time lag. Now for example 0 1 2 3, तुमको यहां पर अगला को पैसा देना है, बट तुम्हारे पास यहां का इंडेक्स नहीं है, तुम्हारे पास इंडेक्स है 3 महीना पहले का, तुमको यहां पर अगला को पेमेंट देना है, तुम्हारे पास यहां का इंडेक्स नहीं, तो तुम कैसे इन्फ्लेट करेगा? टाइम 1 तुम बोल दिया, बट टाइम 1 का तुम्हारे पास इंडेक्स ही नहीं है, तो तुम कैसे इन्फ्लेट करेगा? इसलिए concept of time lag is there, ठीक है। लिखो टाइम लैग लिखा है ना, टाइम लैग में लिखो पेमेंट डेट का इंडेक्स नहीं है, उससे कुछ टाइम पहले का इंडेक्स है, 3 months before, 8 months before etcetera. क्या करे, क्या करे? कसम तो खा लिए कि 1 साल, 2 साल, 3 साल का इन्फ्लेशन देंगे, अब कसम खा लिए तो मुकर नहीं सकते, तो क्या करे? इसका ऑप्शन क्या है लिखो, पेमेंट डेट से फॉर एग्जांपल टाइम लैग है 3 महीने का, ठीक है, पेमेंट डेट से 3 महीना पहले जाएँगे, ठीक है, इश्यू डेट से भी 3 महीना पहले जाएँगे। अरे एक प्रॉक्सी बोलते हैं ना, हम कसम क्या खाए थे, देख लो, अब इधर देख लो, कसम ये खाए थे, ये 0 है और मान लो ये 1 है, कसम ये खाए थे यहां से यहां तक का आपको इन्फ्लेशन देंगे, बट मेरे पास 9 मंथ्स का है, पहले का तो सबका होगा, करंट नहीं है। तो हम क्या बोल रहे हैं, 9 महीना से लेकर के माइनस 3 महीने का हम आपको एक प्रॉक्सी इन्फ्लेशन देंगे। तो जो मेरा इश्यू डेट ईयर 0 था, अब मेरा डीम्ड इश्यू डेट क्या हो जाएगा, माइनस 3 मंथ्स, एंड मेरा डीम्ड पेमेंट डेट क्या हो जाएगा, 9 मंथ्स। कितने साल का इन्फ्लेशन मिला, 1 साल। सर ये छूट गया, ये मिल भी तो गया। चीज समझो, रियल लाइफ से रिलेशन रखो कि भाई तुम जिस दिन पेमेंट कर रहे हो, अगर तुम इश्यूअर है, उस दिन का इंडेक्स नहीं है तो क्या करें? Concept of time lag will arise, तो क्या करेंगे, पेमेंट डेट से 3 महीना पहले जाएँगे। एंड अगर मान लो सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं, इश्यू डेट को 3 महीना पहले क्यों लेके जा रहे हैं, क्योंकि ऐसे तो तुम्हारा जो वादा किया है तुमने तो पार्टली वादा निभाया, तुम बोला था कितना साल का और तुमको दिया कितना, तो क्या गलत हुआ? इसीलिए क्या कर रहे हैं, यहां से यहां जा रहे हैं, लाल में देखना, यहां से यहां जा रहे हैं और यहां से इसको बनाइए, बनाइए इसको, सर पूरा काट दिए बढ़िया से, बनाइए इसको ढंग से। Scroll up, this was your doubt, okay, और ऊपर
मतलब ऐसे रियल लाइफ तो नहीं हुआ ना, बहुत ज़्यादा चेंज भी तो आ सकता है ना, बहुत ज़्यादा चेंज भी तो आ सकता है ना इंडेक्स में तीन महीनों में।
बहुत ज्यादा प्रॉक्सी।
अरे भविष्यवाणी कर रहा है।
हम बोले थे 100% लाइफ, दिए क्या? बात समझो, नहीं दिए ना, लेकिन फिर भी तुम खुश है। अब लिखना है इसके बाद में
सर एक सेकंड।
हो गया, बोले थे 0 से 1 देंगे, बट हालात के वजह से दिए क्या, दिए क्या? अबे नहीं नहीं, दिए क्या? नालायक। माइनस थ्री मंथ से भाई ये नोट्स अगर कोई पढ़ लिया ना,
कोर्स
नहीं नहीं नहीं, बात कोर्स का और एडमिशन का नहीं रहा, बात है उसके बाद भी अगर उसको डाउट हुआ तो सच बता रहे हैं, मतलब this the last. इसका कोई बोलता है ना सर ये दोबारा समझा दीजिए, नहीं हो पाएगा,
इकतीस आठ सौ नौ,
और लाओ,
वही तो बोला इकतीस आठ सौ।
ठीक है। अच्छा अभी हम लोग सर ये कौन सा वाला स्टेज बता रहे हैं आप बताइए तो, यहां पर तो बहुत छोटा सा लिखवाए थे, अभी इसी में है। एक सेकेंड, रोना नहीं है, ठीक है, एक सेकेंड। 38 नंबर पढ़ो, आओ 38 नंबर पढ़ो ना भाई, अरे मजाक थोड़ी है, ऐसे थोड़ी लिए इतना पैसा। चलो, अ 3 ईयर इंडेक्स लिंक सिक्योरिटी, डरते हैं क्या? है तो है, है तो है, क्या दिक्कत है? इशू एट टाइम 0, ऐ सुनो, द सिक्योरिटी 38, क्या ऊपर कर दीजिए यार। <coughs> The security pays nominal coupons of 4%, एक second, annually in arrear and is redeemed at par. The coupons and, and capital payment are increased by reference, are increased by reference to the inflation index value 3 months before the payment is made. That तरीकी बोलने का मतलब क्या है, कूपन्स एंड कैपिटल पेमेंट्स को इन्फ्लेट करेंगे, बट उस समय का इंडेक्स नहीं से, किससे, 3 महीना पहले का। तो 3 साल का बॉन्ड है, मन में टाइमलाइन बना लीजिए, बन गया, आंख बंद करो सब लोग, मन में टाइमलाइन बना लीजिए, 0 1 2 3, उसके बदले में तुम लोगों को क्या दिख रहा है बताओ, माइनस थ्री, नाइन बाई ट्वेल्व, वन नाइन बाई ट्वेल्व, टू नाइन बाई ट्वेल्व। लेकिन क्वेश्चन चुड़ैल है, देखो क्या दिए, देखो सब दे दिया है, सारा ही दे दिया है, लेकिन तुमको सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे मान लो तुम कॉलेज में गया, बहुत सारी सुंदरियां तुमको दिखी, लेकिन कोई एक ही हो सकती है your dream girl.
वो ऐसा नहीं
हाँ, ट्राई इवनिंग, ठीक है।
आप उस टाइम Tution कराते
I am basically giving you an option. You can stand out at 3:30, again you can stand out at 8:30. चलो, the inflation index value 3 months before issue. एक सेकेंड, एक सेकेंड, देखो ये टेबल बना दिया, तो ये टेबल है, टेबल के बाहर निकल के माइनस थ्री मंथ्स ऐसे लिखो वहां पर। नहीं समझा क्या?
लिखा
The inflation index value 3 months before issue was 110। Table दे दिया, रियल यील्ड निकालना है। रुको, सबसे पहला काम क्या है? पहला काम क्या है? MCF.
पता कैसे था तुम्हें एफ में एक सौ दस
बोला तो
The inflation index value 3 months before issue was 110। अब सुनो मेरा बात को, हम लोग को 3 महीने का टाइम लैग दिया है, तो कौन कौन सा नजर करेंगे? Minus three months, 9 months, 1 year 9 months and 2 year 9 months. तो क्या क्या है? 110,
एक सौ पंद्रह,
115 एक्सीलेंट, 118, 122।
एक सौ अठारह, एक सौ बाईस,
ए इधर देखो, ठीक है ना, ये हो गया। अब क्या कसम खाए थे, इशू डेट से इन्फ्लेशन चालू करेंगे, तो 100 का 4% कितना होता है? 4। तो 4 4 104। क्यों बोलो तो 104? क्योंकि coupon and capital payment into into into. अब ये बात देखो, कहां से लेके जा रहे हैं? इन्फ्लेशन जो देंगे वो कहां से देंगे? डीम्ड इशू डेट से। कहां तक? Deemed payment date. एक minute, deemed payment date, deemed
issue date
issue date. तो बताओ क्या आएगा पहला वाला में? 115 बाई 110, 118 बाई 110, 122 बाई, टफ लग गया।
एक सौ दस,
अभी तक पता है क्या पढ़े हैं? सिर्फ यही बोलने वाले थे कि टाइम लगेगा 3 महीने का, और जब हम लोग पेमेंट डेट से 3 महीना पहले आएंगे तो इश्यू डेट से भी 3 महीना पहले आएंगे, और मनी कैश फ्लो में इन्फ्लेशन चढ़ेगा। यही 3 लाइन अभी तक कवर हुआ है, ठीक है ना। इसको लिख लो फटाफट, कैलकुलेट कर लो इसको। मनी कैश फ्लो
चार,
डन। बताइए कितना कितना आ रहा है? Four point, four point one eight, one eight, four point two nine zero nine, फिर एक सौ पंद्रह पॉइंट थ्री फाइव।
one eight two, two,
चेक कर लो तो यही आ रहा है क्या? Deemed payment date by deemed issue date, deemed payment date by deemed issue date, deemed payment date by deemed issue date.
Second वाला क्या है?
ठीक है,
सीधा टोटल आंसर।
यहां तक पहले कर लीजिए। मैंने सम का पुर्जा पुर्जा अलग करके पूरा एकदम सम को खोल के पहला सम करने में लगता है इसमें पौन घंटा, उसके बाद दस मिनट, दस मिनट, दस मिनट। ये आ गया ना। नेक्स्ट स्टेप में लिखना आरसीएफ। एक सेकेंड, रियल कैश फ्लो तो हम लोग पहले ही नोट्स लिख चुके हैं, जैसे कि, जैसे कि एक सेकेंड, ये रहा रियल कैश फ्लो में क्या लिखे हैं, bringing all cash flows to time zero index. अगर इन्फ्लेशन नहीं होता तो कितना मिलता। अब इसमें सबसे बड़ा क्या है, इसमें टाइम लैग नहीं था और अभी जो हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं इसमें टाइम लैग है। रियल कैश फ्लो हम लोग तभी कैलकुलेट करेंगे जब हम लोग के पास सारा एक्चुअल इंडेक्स होगा। Let's assume, let's assume कि तुम लोग को पेमेंट डेट वाले दिन पेमेंट डेट का इंडेक्स पता है, तो क्या तुम लोग टाइम लैग लेता? The answer is no. जब पेमेंट कर रहे हैं तब पेमेंट डेट का इंडेक्स नहीं पता है बोल के टाइम लैग है। सो मनी कैश फ्लो इज्जत देता है टाइम लैग को और रियल कैश फ्लो ठुकराता है टाइम लैग को। लिखो पहला लाइन, ठुकराता है टाइम लैग को। माने अगर टाइम लैग का कॉन्सेप्ट होगा तो क्या रियल कैश फ्लो में अप्लाई करेंगे? नहीं। इसका मतलब, इसका मतलब, इसका मतलब एक्चुअल डेट्स यूज होगा। एक मिनट, ये लिखने के बाद पेन नीचे, पेन नीचे, रिलैक्स दो अपना हाथ को थोड़ा, ठीक है। अब सुनना, सो रियल कैश फ्लो ठुकराता है टाइम लैग को, इसका मतलब एक्चुअल डेट यूज होगा। मनी कैश फ्लो से मतलब किसको है? इशूअर को। कसम कौन खाया था? इशूअर। तो इसलिए हम लोग डीम्ड इशू डेट से डीम्ड पेमेंट डेट तक लेके जा रहे थे। रियल मतलब जिस पे बीता, किस पे बीता? गलत, इशूअर पे नहीं, इन्वेस्टर पे बीता। बात समझो, बात समझी, समझ, बात समझिए आप लोग, बहुत गहराई है इस बात में। एक सेकेंड, हंस लो तुम लोग। रियल का मतलब है किसमें बीता, किसमें बीता हम लिखवाएँगे, इन्वेस्टर पे बीता। एक सेकेंड, अगर इन्वेस्टर पे बीता, क्यों ऐसा बोल रहे, क्यों इश्यूअर और इन्वेस्टर अलग अलग है? जैसे इन बॉन्ड्स का मार्केट में ट्रेडिंग होता है, तुम आज खरीद लिया, तुम किसी को बेच दिया, now he becomes the investor.
investor
तो ऐसे करके एक बॉन्ड मान लो 10 साल का है, उसमें हो सकता है 10 से 15 बार वो एक्सचेंज हो। तो सब जो इन्वेस्टर है वो सिर्फ अपना देखेगा ना, वो पूरा बॉन्ड का क्यों देखेगा? पहला बात तो ये, जब तुम देखेगा इश्यूअर के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इश्यूअर को तो पूरा बॉन्ड का देखना पड़ेगा, बट तुम जब इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेगा तो वो तो क्या देखेगा, मेरा परचेज डेट क्या है और मेरा सेल डेट क्या है। Then इसका मतलब क्या है, ब्रिंगिंग, लिखो ब्रिंगिंग ऑल कैश फ्लोज, वहाँ पर लिखवाए थे ना टू टाइम जीरो इंडेक्स, क्योंकि वहाँ पर टाइम जीरो पे माने इशू डेट और परचेज डेट दोनों सेम था। बात सुनना, time zero in the previous example issue date and purchase date was same, but here they are different. For example question में ऐसा आएगा, बहुत सारे ऐसा क्वेश्चन है, यहां पर भी जैसे सेम है, यहां पर भी जैसे सेम है, time zero is the issue date and time zero is the purchase date, because लिखा an investor purchases a bond on issue, मतलब issue date and purchase date दोनों सेम है, and held the bond till maturity, इसका मतलब पूरा टाइम के लिए रखा है, ठीक है। सो यहां पर bringing all cash flows to payment date index होगा। एक बात सुनना, तुम लोग तो मेरा ये चक्काचौंध भरा जिंदगी देखा है, बट पूछना मैं तुम लोग को नंबर दूँगा। इतना सा ही जगह होता था, इतना सा जगह, एक स्टोर रूम टाइप के जगह से मैंने शुरुआत की थी, ठीक है। तो तुम लोग तो मेरा पास नहीं देखा है। तो वैसे ही इन्वेस्टर का है, इन्वेस्टर को नहीं मतलब है कि बॉन्ड कब इशू हुआ, बॉन्ड कब रिडीम होगा, उसको सिर्फ यह देखना है कि हम जब से खरीदे और हम जब बेचे। तुम लोग को मेरे लाइफ से कोई मतलब नहीं है, मेरे मेहनत से तुम लोग को कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैं बोलते रहता हूं, तुम लोग सुनते भी नहीं हो। तुम लोग को सिर्फ यह मतलब है, मेरा बस पेपर हम पैसा दिए हैं, पास कराइए बस, है जाइए मत। तुम लोग का यही एक वक्तव्य है। तो तुम लोग अगर इन्वेस्टर हो तो तुम लोगों को क्या मतलब होगा, हम कब खरीदे हैं और हम कब बेच रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर bringing all cash flows to payment date index, कहां से ला रहे हैं, सॉरी पेमेंट डेट नहीं होगा यहां पर, परचेज डेट होगा। I am really sorry, I am really sorry. Real का मतलब है किसमें भी था, इन्वेस्टर में भी था। Bringing all cash flows to purchase date, but कहां से ला रहे हैं, payment date से ला रहे हैं, ठीक है।
payment
Bringing all cash flows to purchase date index from Payment date index. अब यहीं पर एक चीज लिख लेना, कहां पर ला, ए देखो कहां पर ला रहे हैं तुम लोग को क्या चीज से मतलब है, हम कब परचेज किया और हम कब सेल करेंगे। तो तुम लोग क्या करेगा, परचेज डेट वाला इंडेक्स पे लेके आएगा कैश फ्लो को। कहां पर ला रहा है, कहां पर ला रहा है, purchase date. So purchase date index कहां से ला रहा है, ठीक है, ये कॉपी कर लो। अब हम लोग के पास में तीनों कैश फ्लो है, मनी कैश फ्लो। अब हम लोग के पास में तीनों, अब हम लोग के पास में तीनों मनी कैश फ्लो है, ठीक है ना। कितना कितना का है बताओ तो, 4.18, 4.29 एंड 115 पॉइंट। सबसे पहला एक बार मैं रियल कैश फ्लो आप लोगों को रिवाइज करा देना चाहता हूं, यहां से चालू हुआ था। ठुकराता है टाइम लैग को, bringing all the cash flows to time zero index, and what is time zero here, purchase date from payment date. इसका मतलब एक्चुअल डेट यूज होगा। एक्चुअल डेट मतलब 0 1 2 3, एक्चुअल डेट मतलब 0 1 2 3। रियल का मतलब है किसमें भी था, इन्वेस्टर से मतलब है, तो इन्वेस्टर है इसलिए बोल के purchase date and not issue date. अब तुम लोग यहां पर बताना 4.18 हम लोग कहां से कहां लेके आएंगे सर, 1 से 0 पे लाएंगे तो ऊपर में क्या आएगा, 0 वाला इंडेक्स। जहां पर ला रहे हैं वो ऊपर रहेगा, जहां से ला रहे हैं वो नीचे रहेगा। इसलिए शॉर्ट में हम लोग उसको ऐसे भी बोलते हैं D by S, destination by source. जहां पर ला रहे, कहां पर ला रहे हैं, कहां पर ला रहे हैं, परचेज डेट। परचेज डेट क्या है, टाइम जीरो। टाइम जीरो का इंडेक्स कितना है, 112, सब में 112 हो जाएगा, ठीक है ना।
एक सौ बारह,
कहां से ला रहे बताओ, 116, 119, 125।
एक सौ सोलह, एक सौ पच्चीस।
ये मेरा क्या आ जाएगा बताना, रियल कैश फ्लो आ जाएगा। इसमें मल्टीप्लाई करेंगे v, we square और we cube, और इसको इक्वेट करेंगे हम लोग 100 से और सॉल्व करेंगे हम लोग का रियल यील्ड आ जाएगा। सॉल्व करो, बोलो।
हंड्रेड से इक्वेट करेंगे तो टोटल आएगा
100 मेरा परचेज प्राइस है, हाँ
और फिर वी और फिर इक्वेट करके आई निकालना।
हाँ रियल यील्ड निकालना है, हाँ रियल कैश फ्लो से जो आएगा वो रियल यील्ड आएगा।
वन सिक्स
आई क्या है?
वी के इसको हंड्रेड से क्यों इक्वेट कर रहे हैं? अच्छा प्राइस हंड्रेड इसलिए। इसको हंड्रेड से क्यों इक्वेट कर रहे हैं?
हाँ प्राइस
क्योंकि प्राइस
नहीं आई तो निकालना है।
अच्छा।
अरे आई निकालना है कैलकुलेटर रियल यील्ड यील्ड निकालना है।
रेट कितना है?
तुम कल ये परसेंट वाला बहुत अच्छा आइडिया दिया है।
तुम क्यों कर रहा है?
क्यों क्या कर कहाँ दिया हुआ है?
रियल यील्ड दिया हुआ है। चार परसेंट बीस से दिया हुआ है। कैलकुलेटर ए
वो वो रियल दिया हुआ है।
शिट। तो कर,
मैं रियल यील्ड निकालने बोले।
इसको बी से इंटरपोलेट कर
समझा क्या?
तुम कौन सा आइडिया का बात कर रहे हो? मैंने बहुत सारा आइडिया दिया।
अच्छा तुम आइडिया का पूछ रहे हो क्या? अरे वो अरे नहीं नहीं कल जो नहीं तुम बोल वो क्या बोलते वो चार्ट लिखने में दिक्कत
तुम बोला ना।
कितना आ रहा है?
Zero point seven five zero
नहीं नहीं वैल्यू कितना आ रहा है?
आई का
हाँ। इन तीनों को सम करना था ब्रो, ऐसा क्या है?
Three point eight one seven five.
तो इक्वेशन फाइनली क्या बनेगा?
Four point zero three six
4.03 V plus
four point zero three eight V square
4.038 V square plus
one zero three point three five four V.
3.8% is the correct answer.
हाँ। आप इसमें पीछे क्या बोल रहे थे ना जब पीछे पीछे वाला क्वेश्चन के लिए कि वहाँ परचेज डेट और सेल डेट सेम है।
हाँ, क्योंकि कुछ नहीं बोला है ना, कुछ नहीं बोलेगा तो परचेज डेट सेल डेट नहीं बोला मैंने, बोला issue date and purchase date.
अच्छा।
दे दे एक बोतल पीछे दे दे, एक बोतल यहाँ दे दे, एक बोतल यहाँ दे दे दे, वो लोग को बीच में तो पानी पी।
ये ना आदमी का मोटा आदमी सही है।
चाहिए
थोड़ा तेरा गलती होगा।
क्या?
मे, मेरा नहीं, तेरा गलती होगा।
हाँ भाई मेरे तू कैसे गलत कर सकता है?
भैया कितना तो स्टार्ट किए थे?
सर को गिना रहे क्या?
नहीं नहीं सोच रहे हैं फिर भी बात की। अरे ये सब कैसे याद हो गया पता नहीं।
48 देखो एक बार।
लिख दिए तो इंटरपोलेट कर दीजिए।
On 25th October 2013,
चाहिए क्या आपको?
October मतलब 10,
इसी के
a certain government issued a 5-year index linked stock. The stock had a nominal coupon rate of 3% per annum payable half yearly in arrear and a nominal redemption price of 100%. The actual coupon and redemption payments were index linked by reference to a retail price index as at the, as you know, the actual coupon and redemption payments were index linked by reference to a retail price index as at the month of payment. मतलब time lag is
Not there.
0, है ना? The actual coupon and redemption payments were index linked by reference to a retail price index as at the month of payment. मतलब क्या है? Time lag is 0. Investor who was not subject to tax bought 10,000 nominal. 10,000 nominal of the stock on 26th October 17. गिनो तो एक बार, 14, 15, 16, 17, 4 साल के बाद, तो 5 साल का तो बॉन्ड ही था। तो now he will get 2 coupons. सोचो ना, 4 साल पे खत्म होने के बाद खरीदा है, हाफ ईयरली कूपन्स है, तो कितना कूपन मिलेगा उसको? 2। देखो सुनो पहले ढंग से। An investor who was not subject to tax bought 10,000 nominal of the stock on 26 October 2017. खरीदा कब है? तो मेरा ये हो गया इशू डेट, ये मेरा हो गया परचेज डेट, ठीक है ना, ये मेरा हो गया रिडेम्पशन डेट। अमीर लोग, 25th April 18 and 25th October 18, तो ये दोनों डेट में उसको बोला है, क्वेश्चन देखो, calculate the coupon payment that the investor received on 25th April 2018 and the coupon and redemption payment that the investor received on इतना। तो क्या बोला, 10,000 पे 3% per annum payable half yearly, तो half yearly coupon rate is 1.5%, 3% per annum है ना, तो हाफ ईयर में कितना मिलेगा, 1.5%। तो 25 4 18 में क्या होगा देखो ध्यान देना, दस हजार का डेढ़ परसेंट इंटू, अब हम लोग क्या करेंगे, पेमेंट डेट पे लेके जाएंगे इशू डेट से, डीम्ड का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। तो पेमेंट डेट है मेरा ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल अठारह, वहां का इंडेक्स बताइए, ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल अठारह का इंडेक्स बताइए, 171.4। कहां से लेके जा रहे हैं, इशू डेट से, क्योंकि एमसीएफ निकाल रहे हैं। इशू डेट क्या है, 149.2 is the issue date. अब दूसरा में आइए, ट्वेंटी फिफ्थ टेन एटीन, दस हजार का 1.5%। अब ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर 2018 का इंडेक्स बताइए, 173.8 by same is for capital payment. तो कैपिटल पेमेंट के लिए ये डेट एज it is आ जाएगा, दस हजार इंटू 173.8 बाय सम यही खत्म नहीं होता, ये पहला पार्ट है। दूसरा पार्ट में देखिए, calculate the purchase price that the investor paid on twenty fifth October 2017। So this is the purchase date. If investor achieved effective real yield of 3.5% per annum effective, हम लोग को सालाना रियल यील्ड दे दिया है, ये एमसीएफ है, तो इसमें तो V to the power 0.5 और वी करके कर नहीं सकते हैं, इसके लिए हम लोग को क्या निकालना पड़ेगा, real cash flow. Real cash flow के लिए पेमेंट डेट से कहां लेके जाएंगे, date of purchase, date of purchase. तो परचेज डेट का इंडेक्स क्या है बताओ एक बार, परचेज डेट है अक्टूबर 17, परचेज डेट का इंडेक्स बताइए देख के, 169.4, सबका ऊपर में 169.4 आ जाएगा, सबका ऊपर में 169.4 आ जाएगा।
169.4.
नीचे में क्या आएगा, पेमेंट डेट का इंडेक्स, पेमेंट डेट का इंडेक्स क्या बताइए, 171.4, यहां पर क्या आ जाएगा 173.8, 173.8, ठीक है ना। अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें और एक चीज करना बाकी है, V to the power 0.5 V V, purchase price निकालने बोल रहा है, प्राइस is equal to, इस पूरा चीज को हम लोग पुल बैक करेंगे कितना रेट पे, 3.5% में। सॉल्व करिए इसको, कितना टाइम लगा, 2 मिनट, पहला कसम को करने में 1 घंटा।
सर वो टाइमलाइन टाइमलाइन दिखा पाएंगे?
हाँ टाइमलाइन देख लो।
नीचे स्क्रॉल किया।
कल सब लोग कंपाइलर लेके आएगा, टाइम सेम है, सब लोग कंपाइलर लेके आएगा, ठीक है। Compiler, calculator, table book, Excel के लिए लैपटॉप।
कल पहले पेपर है ना?
कल पहले पेपर ए है, फिर पेपर बी है। हाँ <clears throat> उस दिन मैम कहां तक कराई थी?
सेकेंड एक्सरसाइज
हाँ तो जो होगा उसके बाद में ही होगा, माने उसके बाद से कंटिन्यू होगा। पेपर बी भी अभी हम लोग संग संग ही करा रहे हैं। हाँ
Answer one one three zero one.
कितना आ रहा है इसका प्राइस बताइए, बोलो कितना आ रहा है?
One one three zero one. One one three zero.
Purchase price निकालने बोल रहे हैं, बताओ कितना आ रहा है?
One one three zero
one one
three zero one
one one three zero one.
point eight nine.
बाकी लोग का क्या आ रहा है बताओ? कल और परसों बॉन्ड्स का सम्स है, सेम टाइम पे क्लास है। कल पहले ए है फिर बी है, परसों को पहले बी है फिर ए है। गेस करो कि संडे को क्या है। <laughs> ओनली पेपर ए, और संडे का खाना मेरे तरफ से। हाँ डिपेंड करता है,
दोनों टाइम का दो दोनों
नाश्ता बस घर से करके आना, संडे का खाना मेरे तरफ से।
यानी सर ट्रीट भी नहीं देंगे।
हम्म वो समझ गई, समझ गई वो, बोली सर कुछ भी फ्री में नहीं देते हैं। कितना आ रहा है बताओ इसका आंसर? श्रेया कितना आ रहा है? अदिति भावसर लिख रही है one one two eight zero, one one three zero one Harshali Bubna, very good, from Delhi.
एक ही कर
<laughs>
क्या है आंसर?
जो बच्चा
सही।
One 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 three zero one आज के दिन का पेश किया आपके सामने आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42,
क्या बात है, पीछे जाना पड़ेगा। क्या बात है, क्या बात है।
ठीक है, पूरा इंडेक्स दे दिया है, पूरा इंडेक्स दे दिया है। A 2 year index link bond ए, 10 मिनट में सम खत्म हो जाएगा, एक मिनट रुको। उसके बाद इसके पहले वाला क्वेश्चन बनाएगा, ये वाला क्वेश्चन बनाओगे, फिर घर जाओगे, ठीक है। A 2 year index link bond is purchased at issue, issue date क्या है देखो, 1/4/16। ए चुप, क्वेश्चन पूरा बिना पढ़े हम बता देंगे कि कितना महीने का टाइम लैग है। 1/4/16 बोला है ना इशू डेट, और 1/1/16 का इंडेक्स दिया, मतलब टाइम लैग कितना महीने का है, 3 महीना, ठीक है। इसमें कोई वाह वाला बात नहीं हुआ, नॉर्मल है, नॉर्मल है। By a tax exempt investor for a price of 101 per 100 nominal, मतलब प्राइस दे दिया है, क्या निकालने बोलेगा, यील्ड। अरे समझो ना यार, प्राइस दे दिया मतलब क्या निकालने बोलेगा, yield. The nominal redemption rates is 100%, all coupon and redemption payments are linked, तो पढ़ना ही नहीं है। 3 मंथ्स का टाइम लैग है, टाइम लैग कितना है, 3 महीने का। The coupons on the bond are of nominal amount 4%, मतलब हर आधे आधे साल में कितना, दो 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 दो। सर 4 बार क्यों बोले, क्योंकि 2 साल है, तो फिर से दोबारा से दो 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 एक सौ दो,
हाँ, लास्ट में
क्यों, coupon and
ठीक है, हाँ sir.
Capital.
Coupon and redemption payment दोनों बोला है, ठीक है। 100 रुपए अगर नॉमिनल मान के चलेंगे, पहले लिख दो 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 एक सौ दो into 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 by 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 into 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 by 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 by, ठीक है। अब कूपन कब मिल रहा है, 1 अप्रैल और 1 अक्टूबर, रियल यील्ड निकालना है। मेरे बात ध्यान सुनो, सबसे पहले आप एकदम क्रिस्प में याद करो, क्रिस्प में यही याद करिए सर, क्रक्स यही निकला आज के क्लास का, ठीक है। सबसे पहले मनी कैश फ्लो, तो मनी कैश फ्लो में अगर हम लोगों को करना है तो डीम्ड पेमेंट डेट पे लेके जाना है, कहां से, deemed issue date. So deemed issue date क्या फिक्स हो जाएगा? हाँ, डीम्ड इशू डेट फिक्स हो जाएगा। डीम्ड इशू डेट क्या है, 3 महीना पहले। इशू डेट के 3 महीना पहले मतलब 121.2, 121.2, 121.2, 121.2।
एक एक सोलह।
अब डीम्ड पेमेंट डेट, एक सेकेंड, इशू कब हुआ, 1/4/16, 1/4/16 पे इशू हुआ है ना, और पहला कूपन कब मिलेगा, 1/10/16, 1/10/16 से 3 महीना पहले 1/7/16, 1/7/16, 1/7/16 से चालू करेंगे और एक एक छोड़ के लिखते जाएंगे। सर आप अभी जो करा रहे हैं क्या मैं भी ऐसा कभी बन पाऊंगा? हाँ, पचास सम है, जब तक नहीं बनाओगे तब तक नहीं होगा। ये जो हम बोले ना लैंग्वेज एक छोड़ के, तुम लोग एग्जाम ऐसे करेगा, एक छोड़ के एक छोड़ के ऐसे पूरा, मान लो ग्यारह क्वेश्चन आया, वन बनाया, फिर थ्री बनाया, फिर फाइव बनाया,
सर पूरी झूठे बजा रहा है।
ठीक है। पहला कूपन पेमेंट कब होगा? एक दस सोलह, एक एक छोड़ के लिखते रहो।
हाँ।
बट क्या एक दस सोलह का रेंज में लिखेंगे? नहीं।
नहीं।
डीम्ड पेमेंट डेट क्या हो जाएगा? एक सात सोलह। तो एक सात सोलह क्या है बोलो?
एक सौ तेईस पॉइंट एक।
एक सौ तेईस पॉइंट एक, फिर एक सौ तेईस पॉइंट नौ, फिर एक सौ चौबीस पॉइंट चार, फिर एक सौ पच्चीस पॉइंट दो।
एक सौ तेईस पॉइंट नौ। एक सौ चौबीस पॉइंट चार। एक सौ पच्चीस पॉइंट दो।
एक सेकेंड, क्या सम खत्म हो गया?
नहीं।
नहीं। अब कहां पर लाना है? Payment date. Payment date क्या है सर? पेमेंट डेट एंड, अरे देखो ना, इस purchased at issue, purchased at issue का मतलब क्या है? दोनों ही क्या है? एक चार सोलह। सबको क्या लाना है? एक चार सोलह में टाइम लैग को इज्जत देंगे कि ठुकराएंगे?
देंगे नहीं ठुकराएंगे।
ठुकराएंगे, क्योंकि अब कहां पर आ गए हैं? रियल में। मतलब क्या लिखवाए थे? टाइम लैग को ठुकरा देंगे। ठुकराने का मतलब क्या? इज्जत देंगे नहीं। एक्चुअल पेमेंट डेट यूज करेंगे। एक चार सोलह, एक चार सोलह मतलब क्या बोलो? एक चार सोलह मतलब क्या बोलो?
एक सौ बाईस पॉइंट आठ।
एक सौ बाईस पॉइंट आठ, एक सौ बाईस पॉइंट आठ, एक सौ बाईस पॉइंट आठ, एक सौ बाईस पॉइंट आठ।
आठ।
अब सुनो, एक्चुअल पेमेंट डेट का सीरीज में एक छोड़कर लिखते जाएंगे। एक सौ तेईस पॉइंट छह, एक सौ चौबीस पॉइंट दो, बोलो एक सौ चौबीस पॉइंट नौ और एक सौ छब्बीस।
एक सौ चौबीस पॉइंट नौ। छब्बीस।
एक सेकंड, सम खत्म हो गया क्या? नहीं। रियल निकालने बोला है ना, v to the power zero point five, v, v to the power one point five, v square is equal to क्या? एक सौ एक। चालू करो, सबको खत्म करो, घर जाओ।
अरे क्या बात है।
भाई सर भी जाना तो ऐसे बनाएगा तू। भाई वी कितना है?
अबे तू कॉमन ले सकता है गधा। ये देख one twenty two point eight by one twenty one point two, इसको कॉमन ले ले बाहर निकाल। इसको इसको ये इसको ये इसको ये इसको तो बा, बाकी ये देख, ये इससे ये
कहाँ कटेगा?
यस अदिति,
इससे कट रहा है, ये इससे कट रहा है,
नहीं कटेगा भाई, कोई किसी से नहीं कटेगा भाई, टाइम लैग है। पिछले वाला क्वेश्चन अलग।
ये देख ना,
और ऊपर
सॉरी
यार तुम जो हम बोल रहे पिछले वाला
I am interpolation
हो गया?
मेरा काम।
हम बोल रहे पिछले वाला क्वेश्चन नहीं है।
अदिति आगे चलूं?
साला सही से बता।